Five, three point three five, okay, एक बार 3.35 पेज पे आइए और मैं आपको बताता हूं उसके अंदर क्या डिस्कस किया गया है सिलेबस में। Three point three three, three point three five पे आए क्या मालिक? ओके, पैरा नंबर 12, नाम क्या है? Reporting requirement under companies act. तो अब समझना 143 में पावर्स एंड ड्यूटीज दोनों हैं। 143 में क्या है? पावर्स एंड ड्यूटीज। लेकिन यहां पर सिर्फ और सिर्फ हम किसकी बात करेंगे? रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट। रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट मतलब ड्यूटीज, यानी even what is not covered in our syllabus, powers. तो ये सब सब किधर कवर होगा? लॉ में। आपके लॉ में सब कुछ कवर्ड है। ओके, तो टेक्निकली ये भी लॉ में कवर्ड है। तो फिर अपन क्यों कर रहे हैं? एमसीक्यू, एमसीक्यू आ गया। थियरी आना बहुत मुश्किल है, लेकिन एमसीक्यू आ गया तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और मैं आपको थोड़ा सा लिंक करवा रहा हूं सर किस चीज से। ओके, आपका ऑडिट रिपोर्ट देखा था अपन ने, ऑडिट रिपोर्ट देखा होता उसके अंदर क्या आता है क्या नहीं आता है, उसकी वजह से अंडरस्टैंडिंग दीजिए। तो सर पहला पॉइंट ये लोग बोलते हैं 143(1 में रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट क्या है। ओके सर, पहली लाइन स्क्रीन पे जो मैं हाईलाइट कर रहा हूं ये आपके टेक्स्ट बुक में, आप देखिए उस लाइन को बोलिए, उसका इंटरप्रिटेशन बताइए। ओके, लॉ में अगर आपका अच्छे से हो गया तो गुड इनफ, नहीं हुआ तो बताइए। Okay, auditor shall inquire into following matters given as under, इस लाइन का इंटरप्रिटेशन बताइए। Auditor shall inquire into following matters given as under. 143(1 बोलता है नीचे के 6 पॉइंट में जो बता रहा हूं उसमें ऑडिटर क्या करेगा? इंक्वायरी करेगा। ओके, क्या करेगा? इंक्वायरी। मेरा क्वेश्चन है नीचे कितने मैटर है? देखो A B C D E F मिला क्या? कितने मैटर है? 6। सवाल यह है इंक्वायरी करेगा मतलब क्या करेगा? पूछेगा, पूछ के रिटर्न डब्ल्यू आर ले लेगा। ठीक है, अब मेरे को बताओ अगर यहां पर ओके, अच्छा पहला पॉइंट पढ़ते हैं, ए वाला पॉइंट। ए वाला पॉइंट क्या बोलता है? Whether loans and advances made by company on the basis of security have been properly secured and whether terms on which they have made are prejudicial to the interest of company or its members. यानी पहला पॉइंट बोलता है क्या अपनी कंपनी ने, ओके अच्छा ये सब किसका डिस्कशन चल रहा है? अबे चोमू लोग दिमाग नहीं खराब करना। ये सब कौन देखने वाला है? ऑडिटर। और ये किससे पूछेगा? क्लाइंट। क्लाइंट को ये पूछेगा क्या क्लाइंट तूने कुछ लोन दिए है क्या इस साल में? क्लाइंट बोलेगा हाँ। ओके अच्छा लोन दिए तो लोन के लिए कोई सिक्योरिटी हासिल की है क्या? हाँ, तो सिक्योरिटी की वैल्यू कितनी है? जितना तेरा लोन है उतना ही है क्या? और इसके टर्म्स क्या है? टर्म्स तेरे prejudicial to the interest of company या मेंबर्स तो नहीं है ना? ओके अगर वो है, ओके तो क्वेश्चन अब, अब आपको सवाल समझा? तो आप मेरे क्लाइंट हो, मैं ऑडिटर हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं क्या तुमने लोन दिया है क्या? तुमने हाँ बोला। फिर दूसरा सवाल मेरा क्या होगा? पहले ही पॉइंट का दूसरा सवाल क्या होगा? क्या सिक्योरिटी है क्या? पर सिक्योरिटी है पूछना नहीं है, प्रॉपरली सिक्योर्ड वर्ड क्या है? Security has been properly secured. What is meaning of properly secured?
इंटरप्रिटेशन क्या है लॉ का? प्रॉपरली सिक्योर्ड मतलब अगर एक करोड़ का लोन दिया है, ओके, उसका प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों कवर होना चाहिए, खाली इंटरेस्ट नहीं कवर होना चाहिए, अरे सॉरी, खाली प्रिंसिपल कवर नहीं होना चाहिए, principal plus interest. I hope you are झेपिंग। जब मैं बोल रहा हूँ प्रॉपरली सिक्योर्ड मतलब समझा, तो मैं पूछूँगा सर आपने क्या लोन दिया हुआ है? बोले हाँ। ओके, ये लोन के सामने सिक्योरिटी ली है? हाँ। वो सिक्योरिटी की अमाउंट बताइए। डिबेंचर इशू किए है? ओके, पर ये लोन्स एंड एडवांसेस की बात हो रही है, पर सिक्योरिटी उसमें भी होती है ना, वो पूछिए। ओके, अब मेरा, मेरा पॉइंट ये है, मेरे को बताइए, दो आंसर मिलेंगे मुझे। अच्छा, एक तो ये है और दूसरा point terms and, terms and condition क्या है? Prejudicial to the interest of company and members. ये समझा? एग्जाम्पल इंटरेस्ट रेट क्या है? ओके, ये बोलेगा इंटरेस्ट रेट चार परसेंट है। अरे मैं बोलूँगा यार बैंक में पैसा रखते दस, मतलब रखते तो दस टक्का आता है यार, आठ टक्का आ जाता, समथिंग एफडी बना देते तो ये prejudicial to the interest of company है क्या? नहीं। तो मिनिमम कितना इंटरेस्ट रेट होना चाहिए? आठ से दस। अगर आठ से दस है तो यूजुअली कैसे आठ से दस मैंने क्यों बोला? बैंक का लोन तो आठ से दस के रेंज में आपको मिलना चाहिए, मतलब मिलना चाहिए इंटरेस्ट। आई होप कि क्लियर है मालिक एवरीबॉडी। तो सुनो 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 सुनो, मेरा सवाल तो सुनो। मेन पहला पूछा क्वेश्चन, क्या लोन दिया है क्या? हाँ। प्रॉपरली सिक्योर्ड है क्या? हाँ। ओके, हाँ हाँ, पहले हाँ हाँ करो ना सब। क्या prejudicial to the interest of company है ना? अभी ना करना। हाँ ओके, अब सवाल आया, ये सब हो गया, तो अब मैंने क्या करना चाहिए? ये इंक्वायरी की मैंने और सब कंपनी के फेवर में मिला, मैं क्या करूँ? हवन करेंगे, हवन नहीं ना, क्या करना है मैंने, क्या करना है? रिपोर्ट करना है। मैं रिपोर्ट ऐसा करूँ ये बहुत अच्छे से किया हुआ है लोन। सवाल समझना, 143(1 और 143(3 दो सबसेक्शन यूज कर रहा हूँ। 143(1, 143(3, ये दोनों पॉइंट में यही फर्क है। 143(1 में आपको इंक्वायर करना है, रिपोर्ट नहीं करना है। 143(3 आगे जो बताऊँगा उसमें अपने को रिपोर्ट करना है। दोनों में यही फर्क है मालिक, एक में इंक्वायरी करो, एक में रिपोर्ट करो। एक में क्या करो? इंक्वायरी, एक में रिपोर्ट करो। जिसमें इंक्वायरी करनी है, अगर उसका आंसर आपको सही नहीं आ रहा है तो रिपोर्ट करो। अगर उसका आंसर हाँ बरोबर आ रहा है, उसको रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है। तो मेरा सवाल है, आगे के छह पॉइंट है, ये छह पॉइंट को रिपोर्ट करना है या इंक्वायरी करनी है? इंक्वायरी। तो रिपोर्ट में कब डालोगे? आ, ये, ये नहीं, नहीं, ये पॉइंट, ये छह पॉइंट रिपोर्ट में कब आएँगे? जब इनका आंसर नेगेटिव आएगा। यानी एग्जांपल, मेरा पहला पॉइंट लोन एंड एडवांस दिया है क्या? हाँ। ओके, क्या ये सिक्योर्ड है क्या? ना, मेरी रिपोर्ट में आना चाहिए। As per section 143(1, I was required to inquire about the loans and advances, okay, whether they were properly secured, but our client have given loans and advances without proper security. ये लिखा होना चाहिए, लेकिन अगर प्रॉपरली सिक्योर्ड है तो ये देने की जरूरत भी नहीं है। समझ में आया क्या? पक्का ना? तो ये कब आएगा? जब इसके आंसर फेवर में नहीं आए तब आपको डालना पड़ेगा। आई होप क्लियर है। लेकिन इंक्वायरी करने के बाद सेटिस्फाइड हो तो डॉक्यूमेंटेशन बना दो, चुपचाप बैठ जाओ।
समझ में आया पक्का? तो 143 वन के छह पॉइंट रटने के अपने को। तो पहला क्या याद रखोगे? लोन्स एंड एडवांसेस। रिवाइज करने के लिए मेरे को चाहिए word loans and advances. Second point क्या बोला हुआ देखो, whether transaction of the company were represented by merely by book entries are prejudicial to the interest of the company. मेरा क्वेश्चन है कौन सी एंट्रीज होती है जो बुक एंट्रीज होती है खाली? एग्जांपल सीआरआर हो गया जो आपने बोला, example provision for doubtful debts, depreciation मेरे को बताओ एक्चुअल होता है या बुक एंट्री होती है? ओके, तो मेरे को बताओ ये सारी बुक एंट्री जो भी करेंगे, ओके, अच्छा एस्टिमेट्स के क्या होती है? एस्टिमेट्स, एस्टिमेट्स का एंट्री होती है क्या, ट्रांजैक्शन होता है क्या? नहीं, तो एस्टिमेट्स को मत डालना इधर, ट्रांजैक्शन की बात चल रही है। ओके, गारंटी वारंटी के लिए कुछ रिजर्व रखा है आपने, अच्छा गारंटी वारंटी के लिए रिजर्व रखते हैं ना अपन। ओके, ये सब बुक एंट्री जो रखी हुई है आपने, क्या ये prejudicial to the interest of company है क्या? अगर ना है खत्म करो स्टोरी, कुछ करने की जरूरत नहीं। हाँ है तो रिपोर्ट। आई होप समझा मालिक। तो सेकंड पॉइंट क्या याद रखोगे? Transactions book entry, transaction book entry. तीसरा सिनेरियो बताइए, where company is not being an investment company और बैंकिंग कंपनी, यानी ये पॉइंट थर्ड पॉइंट किसको एप्लीकेबल नहीं है? इन्वेस्टमेंट कंपनी और बैंकिंग कंपनी। अगर आप इन्वेस्टमेंट कंपनी के ऑडिटर हो या बैंकिंग के ऑडिटर हो तो थर्ड पॉइंट नहीं आएगा। यानी मेरे को बताओ इन्वेस्टमेंट कंपनी और बैंकिंग कंपनी में कितने पॉइंट आएँगे? पांच, और बाकी अदर कंपनी में छह। भारत माता की जय। थोड़ा समझा मालिक क्या बोल रहे हैं? Okay, whether so much of assets of the company consist of share, debenture and other securities have been sold at a price less than where they were purchased by the company. यानी एग्जांपल तुमने कोई भी शेयर डिबेंचर लॉस में बेचा है क्या? समझ में आया? तो मेरे को बताओ, मैं एक कंपनी से क्लाइंट से पूछूँगा क्या तुमने शेयर डिबेंचर लॉस में बेचा है? अगर उसका आंसर हाँ आया तो किसमें डालने का? रिपोर्ट में। अगर ना आया तो खत्म, सेटिस्फाइड, खत्म, स्टोरी, स्टोरी ओवर। समझ में आया? अच्छा मेरे को बताओ रिपोर्ट में कितने पैरा थे? स्टैंडर्ड 700 पे पढ़ रहे हैं ना अपन, कितने पैरा थे? तेरह। ये कौन से पैरा में आएगा? अगर ये सही नहीं आया, पॉजिटिव नहीं आया, सही नहीं आया तो para number other reporting responsibility, para number ten. तो ये पढ़ने के बाद ओके रिलायंस है, टाटा है, जो भी करोगे ओके टेंथ वाले पैरा में देखना मैच मिलेगा। भारत माता की जय। झेपा क्या मालिक? ठीक है, चौथा भी रट लो, चौथा पॉइंट बहुत इजी है, वापस पहले पॉइंट से मैच है। Whether loans and advances made by company have been shown as deposit, यानी कोई ऐसा कोई लोन्स एंड एडवांसेस जो किसमें डाला इन्होंने? डिपॉजिट्स में। ऐसे भी होता है डिपॉजिट में। और अगर आपने डिपॉजिट का चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको मालूम पड़ेगा loan given to directors and other point they can be considered as deposits, अगर कुछ कंडीशन फुलफिल होती है तो। मालूम है रूल्स है बहुत सारे, आई होप याद है मालिक। तो बस स्ट्रक्चर वाइज क्लोज करो। चौथा पॉइंट, ये पॉइंट है, है तो हाँ है तो बताओ, ना है तो क्लोज करो।
पांचवा पॉइंट, ओके, कोई भी तुम्हारा पर्सनल एक्सपेंस बुक नहीं होना चाहिए भाई कंपनी में। Whether personal expenses have been charged to which account, revenue account. क्या ऐसा कोई पर्सनल एक्सपेंस है क्या जो डायरेक्टर वायरेक्टर जो रेवेन्यू में डाला है? नहीं। ओके, डायरेक्टर की बेटी की शादी है और वो शादी का खर्चा है साला कंपनी में बुक कर दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। आत्मा क्लियर? एंड लास्ट पॉइंट है, whether where it is stated by books and documents of the company that any shares have been allotted for cash, whether cash has been actually received in respect of such allotment, and if no cash has been received, whether the position has been stated in the accounts book and balance sheet is correct, regular and not misleading. यानी एग्जांपल अलॉटमेंट में जो पैसा आता है, ओके, वो बरोबर आया कि नहीं और उसका डिस्क्लोजर बरोबर होना चाहिए। तो छह पॉइंट की इंक्वायरी करनी है, छह पॉइंट रटो फटाफट। इधर देखो, loans and advances, transactions, okay, prejudicial नहीं होने चाहिए, बुक एंट्रीज वाले मालूम है ना। तो पहला point loans and advances, transaction, book entries. तीसरा पॉइंट कोई शेयर डिबेंचर बेचे हैं लॉस पे। पांचवा, चौथा पॉइंट लोन्स एंड एडवांसेस। पांचवा point personal expenses. And last point, okay, अगर अलॉटमेंट पे कैश आया उसका क्या किया। तो छह पॉइंट आपको कैसे याद रखना है, छह पॉइंट क्या है। अच्छा, मैं कौन सा सेक्शन पढ़ रहा हूं? 143 मत बोलिए, 143 1, क्योंकि इससे आपको आंसर याद रखना है। 143 1 बोलता है क्या करना है मुझे, इंक्वायरी। और इंक्वायरी कितनी चीजों की करनी है, छह। छह के नाम बता, लोन्स एंड एडवांसेस, ट्रांजैक्शन जो कौन से है, बुक एंट्रीज वाले। उसके बाद शेयर्स कोई बेचे हैं क्या लॉस पे, उसके बाद है लोन्स एंड एडवांसेस, उसके बाद पर्सनल एक्सपेंस कुछ बुक किया है क्या, और अलॉटमेंट के टाइम पे जो कैश आई है क्या उसका प्रॉपर डिस्क्लोजर है क्या, paid up share capital in short आपका बरोबर डिस्क्लोजर है कि नहीं। आत्मा क्लियर? ओके ओके, ये पॉइंट पढ़ो, पैराग्राफ पढ़ो, ये वाला, ये पैराग्राफ पढ़ो और बताओ समझा कि नहीं समझा। समझा ये पॉइंट? तो 143 1 को क्लोज कर सकते हैं। तो 143 1 कब रिपोर्ट करना है? अगर कोई एडवर्स कमेंट आया। अगर एडवर्स कमेंट आया नहीं तो 143 1 कोई रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, मेरे को बताओ आपने AUDIT क्यों किया? आपने AUDIT क्यों किया? क्यों किया? क्यों किया पूछा। ओके, लॉ ने बोला इसलिए, कंपनी ने क्यों करवाया नहीं पूछ रहा, तूने क्यों किया, तेरा मकसद क्या था AUDIT करने का? तो AUDIT करने का मकसद क्या है? तो obtain reasonable assurance and to form an opinion और साथ में टू रिपोर्ट। तो रिपोर्ट भी करना जरूरी है ना। मेरा क्वेश्चन है, क्या रिपोर्ट करना तुम्हारी ड्यूटी है? 143, 143 सबसेक्शन 2 बोलता है ऑडिटर तेरी एक ड्यूटी है, तुझे रिपोर्ट करना पड़ेगा। किसको? मेंबर्स को। तो अपनी ड्यूटी से पीछे हटेगा नहीं। सेकंड पॉइंट, ऑडिटर किससे, ये पांच आंसर है, ये पांच आंसर मतलब एकदम तुम्हारा टेक्निकल कोई ऐसा पॉइंट नहीं है, लेकिन लॉजिक है। Duty of auditor is to report to the members. Okay, everybody clear? पक्का? क्या रहा था मैडम, तोड़ नहीं रहे सर, दस, हाँ तबियत ठीक नहीं, ओ तबीयत ठीक नहीं है, तबीयत अपनी भी ठीक नहीं है। अभी साढ़े दस बजे वापस फीवर आ गया था वापस। अभी मलेरिया की गोली चालू की है लैरी को, मलेरिया की चांस है अभी, रिपोर्ट तो निकल के गया मैं अभी, मलेरिया डेंगू दोनों दिखा है, क्योंकि बुखार ही बुखार आ रहा है, जा ही नहीं रहा है। सुबह चार बजे भी बुखार, और क्या चार से लेकर छः बजे वापस, आज भी फुल परेशान, फुल परेशान मतलब फुल ऐसा तो आज तो इतना मतलब ऐसा समझ ही नहीं रहा था। अभी मुंह का टेस्ट बदल गया है, कोविड <laughs> ये, ये आधे है कोविड भाई ऐसा नहीं, वो दवाई ले लेके ले लेके वैसा है, टेस्ट आ रहा है, टेस्ट बदल गया बोला मैंने, ओके टेस्ट नहीं आ रहा है नहीं बोला। ये आदमी मेरा, हम्म। नहीं मच्छर काटे होंगे इधर, इतने मच्छर है ना, ये तो आधे म-, और इतने मच्छर है ना, मार मैं मतलब मैंने गुड नाइट लगाया था, गुड नाइट लगा के मच्छर उसी पे बैठा था, और था ना ऑल आउट, मच्छर उसी पे बैठा था, मतलब मेरे को तभी समझा कि मच्छर ने उसका एंटीडोट बना लिया है। आ गया तो था ना, मच्छर को समझ में आ गया। अभी ऑल आउट कुछ अपडेट नहीं कर रहा साला, गुड नाइट वो क्या है साला, जैसे। और वो मैं वो अगरबत्ती भी, मेरे को तो वो अगरबत्ती भी जम जाती है नहीं कि कछुआ वाली, पर वो मैडम को और आदि को अस्थमेटिक वाला पॉइंट है, इसके लिए वो, वो नहीं कर सकता, वो एक अलग से कांड। तो, मच्छरदानी है, मच्छरदानी, वो मच्छरदानी का अलग ही कांड होता है, उसमें से बाहर सुसु के लिए निकलना पड़ता तो गया वो मच्छरदानी, आधे टाइम इधर करो वो करो और खत्म। अरे भाई यार, तो आप क्या दवाई ले लिए? नहीं ले रहे, कौन सी लिए? ऐसे ही। अच्छा, अच्छा उस तो, तो उसके लिए दवाई चालू है क्या कभी भी? अरे भाई तो ध्यान रखा, ठंडा तो ठंडा बंद है तुम्हारा, ये बढ़िया। आपकी भी तबीयत डाउन, डाउन ठीक है ना? अरे, ऐसा तुम दो तो अच्छे है ना भाई, बहुत सालों बाद मिले रहे। ऐसा ध्यान रखा करो तबीयत का, तबीयत का क्या है, बरसात में है भाई, मौसम का होता है। पहले तो मेरे को लगा मौसम का ही है, पर डास, डास चावतो तो खतरनाक असतो ऐसा है। अभी देखते हैं, आज शाम को रिपोर्ट आएगी तो मालूम पड़ता। लहरी को तो चालू की है अभी, लहरी को सात दिन का डोज रहता है उसका, ऐसा कुछ तो ऐसा डे है वो मलेरिया का। मेरे को मच्छर मिली ना, हाँ नहीं मिली, वो पुलिंग कभी नहीं काटता, हाँ फीमेल मच्छर ही काटती है। सर्च है, रिसर्च किया है मैंने बहुत, मच्छर का एकदम फैन आदमी है अपन, क्योंकि वो मच्छर मतलब ऐसा आता है खून पी के जाता है, वापस आता है खून पी के जाता है, आता है खून पी, अरे एक बार पी ले रे भाई, खत्म कर ले भाई, मतलब दो ग्राम तो खून लेने वाले ले डाल एक साथ में, लेकिन वो नहीं, तीन चार जगह खड्डे करके खून लेगी।
हम्म। हाँ, तुमको, ये, तुमको मालूम नहीं, ये, ये रिसर्च भाई कॉमन रिसर्च है। हु रिक्वायर मतलब ब्लड, फीमेल मॉस्किटोज, क्योंकि उनको ब्रीड करना होता है, ऐसा है। हाँ, male mosquitoes require only greenery, grass, ऐसा है। अरे तो माँ कसम, तो समझा क्या, उस मच्छर में अपना खून है। मच्छर जो पैदा हुए उनमें खून है अपने, नहीं तो पैदा ही नहीं होते साले। सेक्शन 143 समझ में आ रहा? <laughs> तो 143 1 क्या बोलता है? ड्यूटी टू इंक्वायर। 143 2 क्या बोलता है? ड्यूटी टू रिपोर्ट। पर ये क्या रिपोर्ट है? AUDIT रिपोर्ट, मच्छर रिपोर्ट नहीं बे। ड्यूटी टू रिपोर्ट। 143 2 क्या बोलता है? Duty to report. Everybody clear? वापस बोल रहा हूँ, तबीयत वबीयत डाउन होता है, बिंदास फटाफट दवाई लेने का, वेट नहीं करने का, अपने आप ठीक होएगा, देखेंगे। हाँ, अनलेस अंटिल तुम्हारा इंटेंशन ना हो आराम करने का, लेकिन मेरे, मेरे आ, अपना तो बहुत, क्योंकि आराम में बहुत बोर होता है, करना क्या है। और मोबाइल भी कितना देखेगा तू, मोबाइल मतलब मैक्स टू मैक्स एक घंटा, उसके बाद तो वो भी बोर होने लगता है, इरिटेशन। वो एक घंटा कब जाता मालूम नहीं, ये वाला पॉइंट है। तो इसलिए करना क्या है, इसलिए पॉइंट यही है। मैं भी बहुत बोर हो गया हूँ, ऐसा है कभी कभी। चलो बाहर चले, पार्टी चलते हैं। हाँ, सिंहगढ़, सिंहगढ़ क्या चढ़ना है तो तू चढ़ेगा तो रैंगलर पे तो एक जगह रुकेंगे। पिछली बार गए थे सिंहगढ़, वो पैर दुखे, सर बोले थोड़ा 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 लेके माँ कसम इतना चढ़ा दिया ऊपर। हाँ ना, वो कितना चढ़ा था मैं, मैं आधा चढ़ा था, मैं पूरा गया था, मैं भी पूरा क्या आधा गया था, वो भजे तक गया था मैं, भजे खाने के लिए। अच्छा तुम पूरा गए थे, मैं, मैं तो, हम्म, चलेंगे, बरसात तो आ रही है, जा सकते हैं कभी ना कभी। पहले एक बार मल-, मच्छर को मिलने दो मेरे को। तो ओके, तो 143 2 को क्लोज करें मालिक। Okay, 143 2 is nothing to worry, just make sure 143 2। अच्छा, ये सबसेक्शन क्यों मैटर करेंगे, एमसीक्यू के लिए भी हो सकते हैं। तो 143 2 क्या बोलता है, एक बार देख लीजिए। The auditor shall make a report to whom? Members of the company on accounts examined by him and on every financial statement which is required by or under this act to be laid before the company in which meeting? General meeting. And the report shall, after taking into account the provision of this act, the accounting and auditing standards which are required to be included in audit report under the provision of this act or any rules made thereunder or under any order made under subsection 11. Subsection 11 और एक है ड्यूटी टू रिपोर्ट, जहां पर ऑडिटर ने क्या कंप्लाई करना चाहिए, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। मेरे को बताओ तुमने क्यों AUDIT स्टैंडर्ड्स के हिसाब से करना चाहिए?
अभी ऐसा लॉ बोल रहा है इसलिए, यस, अपनी मर्जी से नहीं हो रहा है या इंस्टीट्यूट नहीं बोल रही है, लॉ ने बोला कि तुम्हारा AUDIT किससे होना चाहिए, स्टैंडर्ड। अच्छा मेरे को बताओ फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसके हिसाब से होना चाहिए? एएफआरएफ, एएफआरएफ अपन यूज कर रहे हैं, पर इंड एएस या एएस होगा, किसने बोला? लॉ ने। सेक्शन 133, 133 सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो लॉन्च किया उसको ही फॉलो करना है आपको। कोई भी ऐसा मन कर रहा है इसलिए फॉलो नहीं कर रहा है, बोला गया तो सेम अपने को भी बोला गया है। ओके, इधर तक की कहानी तो छोड़ दो, इधर तक की कहानी 143 2 हो गई। सबसे कांड जो कहानी है वो है 143 सबसेक्शन 3 वाली। 143 3 क्या बोलता है? Further auditor has to report to the best of information and knowledge the said accounts, financial statement give true and fair view of the state of company affairs at the end of financial year, profit and loss account for the year, other matters prescribed in rule 11 of Companies Act. अब ये रूल 11 ही आगे पढ़ने वाला है जो 143 3 के साथ में। आराम से जाना, पहली लाइन पढ़ो। Further in terms of 143 3 the auditor report shall also state, highlight किया है, the auditor report shall also state. 143 1 में क्या लिखा था? 143 1 में क्या लिखा था? Auditor is duty to inquire. 143 3 में क्या लिखा है? Auditor report shall also state, यानी एग्जांपल क्या नीचे दिए गए ओके सारे आइटम क्या मेरी रिपोर्ट में दिखने चाहिए? आंसर इज यस, ये कंपलसरी दिखने चाहिए। 143 1 में अगर नेगेटिव आया तो दिखना चाहिए। 143 3 पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है तो भी दिखना चाहिए। तो अगर आपने रिलायंस की रिपोर्ट देखी अभी या आपने टाटा की रिपोर्ट देखी तो दोनों के रिपोर्ट में कौन सा सेक्शन कंपलसरी दिखना चाहिए? 143 3। ओके, आत्मा क्लियर? पहला पॉइंट, क्या आपको सारी इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन सही मिली है क्या? ये रिपोर्ट करिए। पहला पॉइंट, वेदर, पहला पॉइंट ए वाला बोल रहा हूं, whether he has sought and obtained all information and explanation which has to best of his knowledge and belief were necessary for the purpose of audit, and if not, the details thereof and the effect of such information on financial statement. यानी पहला पॉइंट क्या बोलता है, क्या ऑडिटर तुझे सारी इंफॉर्मेशन, ओके जो भी इंफॉर्मेशन है और एक्सप्लेनेशन, दो वर्ड है, क्या वर्ड है? इंफॉर्मेशन एंड एक्सप्लेनेशन, क्या तेरे को जितना AUDIT करने के लिए चाहिए उतनी मिली क्या, और अगर नहीं मिली तो उसका डिटेल दीजिए। तो क्वेश्चन है ये स्टेटमेंट कब इंक्लूड करना चाहिए, मिली इंफॉर्मेशन तब या नहीं मिली तब? दोनों में मिली है तो भी लिखना चाहिए, नहीं मिली है तो ये तो लिखोगे ही, साथ में क्या नहीं मिला वो भी लिखोगे। एग्जाम्पल खाली, अच्छा मेरे को बताओ ये कौन से पैराग्राफ की बात चल रही है AUDIT रिपोर्ट में? AUDIT रिपोर्ट में कौन से पैराग्राफ है ये? अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, याद है ना लीगल के लॉ के हिसाब से अगर आप देखोगे थोड़ा सा अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये पैराग्राफ नंबर 10 ही है। फर्स्ट वाला किसके बारे में था? अगर आप स्क्रीन पे देख रहे हो तो फर्स्ट वाला किसके बारे में है? कारो, कंपनी ऑडिटर रिपोर्ट, वो एनेक्सर ए में मिलेगा, समझा? सेकंड पॉइंट क्या है? एज रिक्वायर्ड बाय Section 143 of the act, we report that. Okay, we have sought and obtained all information and explanation to the best of our knowledge and belief were necessary for the purpose of audit. समझ में आया? Okay, second point क्या लिखा है? In our opinion, proper books of accounts as required by law have been kept so far as it appears from our examination of those books. Second point पढ़ते रहे नोट्स में मिला तो in short control C control V. Okay, झेपा के मालिक। तो 143.3 और 143.1 में लास्ट टाइम बोल रहा हूं, इसके बाद मैं वापस रिपीट नहीं करूंगा। 143.1 में खाली एडवर्स ओपिनियन आए, एडवर्स कमेंट आया तो ही आपको रिपोर्ट करना है। 143.3 कोई भी हो आपको रिपोर्ट करना ही है। तो 143.3 एज इट इज आपको मिलने वाला है। देखोगे आप, आपको एज इट इज आगे आपको A B C D E F G okay आगे सब वैसे ही मिलने वाला है, सब एज इट इज। बस आपको खाली इसको रटते वक्त क्या करना है, अभी पूरा इतना आप रटते बैठोगे एक एक वर्ड को तो रटने, रटने वाला थोड़ा प-, पंचायती होगा, लेकिन उससे अच्छा क्या करने का, अबे किधर गया बुक्स, हाँ ओके फर्स्ट वाला बी वाला समझा मालिक, तो मेरे को बताओ बी में कौन सा वर्ड है, proper books of accounts. Okay C में ब्रांच ऑफिस, कौन सा ऑफिस, ब्रांच। मेरा क्वेश्चन है क्या ब्रांच ऑफिस के भी बुक्स ऑडिटेड होने चाहिए? अच्छा, अगर कंपनी के ऑडिटर ने ब्रांच के बुक्स ऑडिट किए तो दिमाग पूरी करने की जरूरत नहीं है, यानी सी वाला पॉइंट नहीं है। यानी सी वाला पॉइंट कब आएगा, जब ब्रांच ऑडिटर कोई अदर ऑडिटर है other than company auditor, principal auditor. तो क्या लिखा हुआ है, whether report of accounts on any branch office of company audited under subsection 8 by person other than company auditor has been sent to him. क्या उसको वो ऑडिट रिपोर्ट मिली है क्या, किसकी ऑडिटर की, अदर ऑडिटर। याद है, समझा ये मालिक, बढ़िया। ओके अगला पॉइंट एकदम इजी याद रखना, स्क्रीन पे देखो इधर, बैलेंस शीट पीएनएल किसके हिसाब से होने चाहिए, बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से होने चाहिए, डी वाला पॉइंट। क्या balance sheet PNL books of account से मैच होते हैं क्या? अगला पॉइंट ओके, क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट एएस से मैच होते हैं क्या? एएस मतलब एएफआरएफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो बहुत इजी पॉइंट है ना, पहले पांच पॉइंट बताओ फटाफट क्या हुआ। अच्छा मैं कौन सा, कौन सा सेक्शन पढ़ रहा हूँ, 143.3 इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन मिली क्या, बुक्स ऑफ अकाउंट बरोबर है क्या, ब्रांच ऑडिट रिपोर्ट मिला क्या, बुक्स ऑफ अकाउंट के हिसाब से आपके बैलेंस शीट एंड पीएनएल है क्या, फाइनेंशियल स्टेटमेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से है क्या। अबे रटना आसान है भाई। ओके बस लिखते वक्त स्टेटमेंट फॉर्म करना पड़ेगा तेरे को। ओके अगला पॉइंट, ओके मोस्ट इंपॉर्टेंट, कोई भी ऐसा तेरे को कोई ट्रांजैक्शन मिला क्या जिसपे तेरा कमेंट एडवर्स है क्या? सर एग्जांपल, कोई मर्जर एक्विजिशन हुआ रहेगा जो तूने नहीं करना चाहिए, जो तेरे फेवरेबल में नहीं है। Any financial transaction which has been entered by the company, okay, and we have which comment, adverse comment. मैं वापस बोल रहा हूं, एडवर्स कमेंट है क्या, ऐसे कोई ट्रांजैक्शन थे क्या ऑडिटर तेरी नजरों में? मैं वापस बोल रहा हूं, एडवर्स कमेंट वर्ड है, एडवर्स इफेक्ट है, इसका इंटरप्रिटेशन मत, ये मत करना कि तूने ओपिनियन को मॉडिफाई किया। देखो कंपनी ने मर्जर एक्विजिशन किया, क्या ये ओपिनियन मॉडिफाई करने के लिए ग्राउंड हो सकता है क्या? नहीं। ओके तुम्हारा ओपिनियन फाइनल स्टेटमेंट पे गया है, लेकिन तुमको लगता है ये मर्जर एक्विजिशन फेवरेबल नहीं है, तो तुमको लग रहा है क्या इसका इफेक्ट एडवर्स हो सकता है क्या? Example, okay, I am into teaching business, if I am acquiring, okay, any vada pav वाला बिजनेस, पाव वड़ा वाला business, okay, can it have a adverse effect on my teaching business also? Yes, क्योंकि I may lose my core competency and I may enter into some other business which is not, I am not a core competent. Okay, but financial statement may give a unmodified opinion, but you may have a adverse effect on transaction. ये तुम्हारा डिस्कशन है भाई कि तुमको लग रहा है कि adverse effect of functioning of company है कि नहीं है। आत्मा क्लियर? तो कोई ऐसा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है जिसपे एडवर्स इफेक्ट है क्या, ये बताओ। इसके बाद कोई डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड है क्या 164(2 में? 164(2 आत्मा 164(2 में डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड है, इतना याद रखो अभी। What is 164 subsection 2? I will discuss tomorrow. Tomorrow कल। अरे बहुत खतरनाक है 164(1, मैं देता हूँ ज्ञान, क्यों मेरे को किधर आगे लिंक है। 164 सबसेक्शन 1, 164 सबसेक्शन 2, दो अलग सेक्शन है। 164 is disqualification of director and 164(1 is disqualification because of तेरे खुद की गलती। 164 subsection 2 you are disqualified because of company की गलती। कंपनी ने कुछ गलती की है, डिस्क्वालिफाइड। तो मेरे को बताओ, अगर कंपनी में 10 डायरेक्टर है और कंपनी ने गलती की, कितने डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड? 10 के 10। 164(2 ऐसा है। 164(1 तूने अकेले ने कांड किया, तूने अकेले ने किया ना, तू अकेले डिस्क्वालिफाइड, 9 वैसे के वैसे रहेंगे। ओके, ये समझने की कोशिश करो। एग्जाम्पल, तू बोर्ड मीटिंग एक भी अटेंड नहीं करता पूरे एक साल तक, एक साल तक बोर्ड मीटिंग एक भी, एक साल हो गया तेरे को बोर्ड मीटिंग अटेंड किए हुए, डिस्क्वालिफाइड। कौन सा सेक्शन? 164(1। लेकिन कंपनी ने, कंपनी ने जो डिबेंचर इशू किए वो डिबेंचर रिडीम करने की नौबत आई और एक साल और बीत गया रिडीम होते हुए, रिडीम का ड्यू आ गया लेकिन तूने रिडीम नहीं किया और तूने उसका प्रिंसिपल या इंटरेस्ट दोनों में से कुछ तो पे नहीं किया, और कितने साल बीत गए? एक साल। यानी एग्जांपल रिडेम्पशन डेट कौन सी थी? 19 जून 24 और 19 जून 25 हो गया, तब तक तूने नहीं किया। 20 जून 25 से all directors are disqualified, all directors 164 subsection 2। समझ में आया? कंपनी ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एनुअल रिटर्न, ऐसा सुना है सेक्शन 92 137, एनुअल रिटर्न कितने दिन में देना है? आरओसी को देना रहता है, आरओसी को कितने दिन में? 60 डेज। और financial statement 30 days from the date of AGM. याद है ना मालिक, एजीएम हो या आउट टू बी डन, उसके 30 दिन या 60 दिन में अपने को क्या देना है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एनुअल रिटर्न। अगर ये तुमने डिफॉल्ट किया और लगातार कितने साल हुए? 3 साल। देखो लगातार 2 साल हुए तो इनएक्टिव कंपनी, लगातार 2 साल नहीं दिया तो तुमने कौन सी कंपनी बन गई? इनएक्टिव। लगातार 3 साल नहीं दिए 164 2 अट्रैक्ट, ऑल डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड। और लगातार 5 साल हुए कंपनी वाइंडिंग अप, 248 सेक्शन।
ओके, समझ में आ रहा है? ऐसा सब कांड है ये। तो 164 टू खतरनाक होता है क्योंकि इसमें कितने डायरेक्टर डिस्क्वालीफाइड है? सारे। यानी इसका मतलब ऑडिटर जब रिपोर्ट लिखेगा उसको यह बताना है क्या ऐसा कोई सेक्शन अट्रैक्ट हुआ है जो कंपनी ने कांड किया और सारे के सारे डायरेक्टर डिस्क्वालीफाइड। और वो कितने साल तक डायरेक्टर नहीं बन सकते मालूम है? 5 साल। इस कंपनी का नहीं, किसी भी और कंपनी का, क्योंकि डायरेक्टर डिस्क्वालीफाइड मतलब एक, एक कंपनी से डिस्क्वालीफाइड नहीं, ये 10 के 10, ओके, अगले हर कंपनी से डिस्क्वालीफाइड। और ये कंपनी आपके हिसाब से होगी डायरेक्टरलेस बन जाएगी, ऐसा थोड़ा सा नॉलेज बन डायरेक्टरलेस बन जाएगी ना, ऐसा नहीं होता। ये कंपनी छोड़कर बाकी सब पे से वेकेट करना पड़ेगा, वो है वेकेशन। वेकेशन मतलब अपना वेकेशन नहीं। ओके, तो ये कौन सा सेक्शन है? 164 और 167 is vacation of director, vacation of director. 164 यानी कोई भी दूसरी कंपनी में डायरेक्टर नहीं बन सकता, लेकिन जैसे ही 164 अट्रैक्ट हुआ 167 आ जाता। यानी जिस कंपनी में तुम डायरेक्टर हो उस कंपनी में से क्या करोगे? वेकेट। ओके, भले ही मेरा एक साल बचा हुआ है लेकिन वेकेट। लेकिन अगर 164 टू अट्रैक्ट होता है, क्या बोला? 164 टू, ये समझा क्या मालिक? 164 टू अट्रैक्ट हुआ ना, ओके, 161 तो अट्रैक्ट होगा, and you will vacate from all company except the company which is attracting disqualification. यानी एग्जांपल, ओके, अगर अमित तातेड़ एक, एक हेरा फेरी लिमिटेड में है और वो डिस्क्वालीफाइड हुई है, 164 टू हुआ है, तो मैं, मैं 10 और कंपनी में डायरेक्टर हूं, मैं बाकी सब कंपनी से डिस्क्वालीफाइड, वेकेट करूंगा। वेकेट मतलब गायब। और ये वाली कंपनी से वेकेट नहीं करना है, क्योंकि अगर ये वाली कंपनी से वेकेट हुआ तो ये कंपनी डायरेक्टरलेस हो जाएगी। तो जिस कंपनी ने कांड किया उस कंपनी से आप वेकेट नहीं होते, आपका टेन्योर खत्म होते पर आप वापस डायरेक्टर बन नहीं सकते। कितने साल तक? 5 साल। बहुत बहुत तोड़ सेक्शन है ये। FINAL का सबसे पहला सेक्शन ही 148 चालू होता है, बट टेक्निकली ये कॉन्टेक्स्ट बैठता है मेरे ख्याल से। मालिक समझा? तो आप मेरे को ये बताओ 164 टू बहुत खतरनाक है ना रे, बहुत वर्स्ट है ये पॉइंट, आप ध्यान रखना। आत्मा clear? And last point close करने के लिए, अगर क्वालिफिकेशन या रिजर्वेशन और एडवर्स रिमार्क है फॉर मेंटेनेंस ऑफ अकाउंट्स, यानी बुक्स ऑफ अकाउंट जो मेंटेन कर रहे हैं ना, बीओए, बीओए का full form books of accounts, क्या इसमें कुछ आपके रिमार्क्स है क्या? क्या आप बोल रहे हो बुक्स ऑफ अकाउंट बरोबर नहीं है, वाउचर्स बरोबर नहीं है, ये रिमार्क्स है क्या? ये लिस्ट बताओ। ये एच तलक अपने को रटना है, बाकी कल देखेंगे। कल शुरुआत में पहले इसको क्लोज करूंगा मैं, और, अ, कल इसके बाद अपन फ्लो में आगे जाएंगे। तो कल ये 706, 701 होने के बाद मैं कोई नया चैप्टर चालू नहीं कर रहा हूं, कल वापस मैं सब रिवाइज करूंगा जितना अपन ने अभी तक किया हुआ है। कल रिवीजन होने के बाद डे आफ्टर टुमारो थर्सडे को अपन क्वेश्चन बैंक, ये लॉजिक ध्यान रखना चैप्टर 3 का, और उसके बाद फ्राइडे अपन चालू करेंगे, फ्राइडे और सैटरडे में चैप्टर्स अलग-अलग और AUDIT रिस्क वाला पॉइंट मैंने आपको जो बताया। डोंट मिस द लेक्चर मालिक, मालिक है ना।
ओके मालिक, गुड मॉर्निंग मालिक, hopefully everybody is doing good और आशा करता हूँ कि आप तोड़ करेंगे मालिक। 700, 701, 705, 706, ये चार अपने टारगेट है और सेक्शन 143। तो सेक्शन 143 का जो कल वाला छोटा सा पोर्शन बचा है उसको पहले क्लोज कर लेते हैं, उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तीन चीजें आपके दिमाग में रट जानी चाहिए अभी, 700, 705 और 143। उसके बाद बचेगा अपना 701 एंड 706। ये दो अपने ले लेंगे जो ट्रिकी नहीं बोल सकता, लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ जितना पोर्शन अभी कवर कर रहे हो इसमें से तो श्योर शॉट, मतलब अगर आप याद रख रहे हो इसमें से श्योर शॉट अपने लिए क्वेश्चन पॉइंट है, क्वेश्चन फ्रैक्शन है। ओके, सेक्शन 143 जब मैं कल लेके गया था तो आपको मैंने तीन सबसेक्शन अपने सिलेबस में है। तीन सबसेक्शन में से सबसेक्शन 1 है जहां पर आपको बताया है कि आपकी ड्यूटी है इंक्वायर करने की, सबसेक्शन 2 है जिसमें आपकी ड्यूटी है रिपोर्ट करने की, और सबसेक्शन 3 है जिसमें ड्यूटी है रिपोर्ट करने की। तो 2 एंड 3 में फर्क क्या था? 2 में यह बताया गया था कि आपको जो AUDIT रिपोर्ट है वो रिपोर्ट करना है मेंबर्स इन जनरल मीटिंग, और 3 में यह बताया गया है कि आपके उस AUDIT रिपोर्ट के अंदर और क्या-क्या होना चाहिए। तो उसके अंदर क्या-क्या होना चाहिए अगर आपको याद होगा तो सबसे पहले आप ये बताओगे क्या सारी इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन आपको मिली क्या। दूसरा आप ये बताओगे क्या अगर ब्रांचेज है क्या उसकी AUDIT रिपोर्ट आपके पास आई है क्या। तीसरा आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो रखी हुई है वो प्रॉपरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंड, uh, पीएनएल के साथ मैच हो रही है क्या। चौथा क्या आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट एएफआरएफ के हिसाब से बने हैं कि नहीं है। ओके, उसके साथ में अगर आपको याद होगा डायरेक्टर क्या आपके डिस्क्वालिफाइड है अंडर सेक्शन विच 164 सबसेक्शन 2, 164 सबसेक्शन 2, 164 1 में क्या बताया था मैंने आपको, डायरेक्टर के इंडिविजुअल कांड की वजह से वो जाएगा, 164 2 में कंपनी की गलती की वजह से वो जाएगा। तो दोनों में से सीरियस ऑफेंस कौन सा होता है? कंपनी की गलती। प्रॉब्लम क्या है कंपनी की गलती में, 10 डायरेक्टर का कंपनी में 10 के 10 डिस्क्वालिफाइड। तो अब ये ऐसे कभी-कभी ये पॉइंट आता है, आप इसीलिए CA FINAL का मजा आता था लॉ में, क्योंकि CA FINAL में आप क्वेश्चन आता था 10 डायरेक्टर को मालूम ही है वो अगले दिन से डिस्क्वालिफाइड होने वाले हैं। एग्जाम्पल, अगर एक एग्जाम्पल क्या दिया था मैंने कल, अगर कोई रिडीम करना था डिबेंचर्स, मतलब रिडीम करना था मतलब डेट आ गया और कितने साल बीत गया उसके बाद, एक साल। अब मेरे को बताओ अगर मैं डायरेक्टर हूं मेरे को नहीं समझ में आ रहा क्या एक साल के बाद मैं डिस्क्वालिफाइड हो जाऊंगा, मतलब और एक साल हो गया और उसके बाद भी पैसा नहीं है कंपनी के पास, तो मैं क्या करना चाहिए, एक दिन के पहले रिजाइन कर देना चाहिए, खत्म। और एक दिन पहले ही कंपनी बन जाएगी डायरेक्टरलेस। यही तो तरीके होते हैं, ये, ये सब CA FINAL अभी भी है तुम्हें, पर ये सेल्फ पेस मॉड्यूल में। But to be very precise, तो ये भी एक ऑडिटर को ध्यान रखना होगा, क्या कंपनी में ऐसे कोई डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड हुए जो 164 2 में हुए हैं। उसके अलावा कंपनी में ऐसे कोई ट्रांजैक्शन हुए हैं जिसकी वजह से नेगेटिव इफेक्ट आ रहा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे वगैरह वगैरह। एग्जांपल आपको याद दिलाता हूं, मर्जर एक्विजिशन। ओके, शायद मतलब कल अपन इस पॉइंट पे एंड पे थे, शायद किसी को याद हो या ना हो, सत्यम का केस सुना है? एनी आइडिया सत्यम में क्या हुआ था?
सत्यम के केस में क्या हुआ था, सत्यम का किस्सा क्या हुआ था? सत्यम के किस्से में ओके, एकदम आ, कभी आ, जब ये स्ट्रक्चर में है, मैं आपको बताऊँ सत्यम के किस्से में एकदम सिंपल पॉइंट में बताऊँ, एकदम सिंपल इसमें उनके बैलेंस शीट बताए गए थे। ये बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में एसेट्स है और लाइबिलिटी है, और एसेट में उनके एफडीज थी। एग्जाम्पल समझ लो, एफडी हंड्रेड रुपीज की, उन्होंने बताई एफडी हंड्रेड रुपीज की है। इसमें सत्यम का जो ओनर एमडी है रामालिंगन राजू, राजू साहब, ओके, जो एमडी भी थे सत्यम के। Satyam was a company which was investing in computers, software, mainly software like Infosys, TCS, वैसी सत्यम कंपनी थी। तो रामालिंगन राजू ने क्या किया, ये सौ रुपए निकाल लिया, लेकिन बुक्स पे अभी भी सौ रुपए पड़े हैं, सौ रुपए निकाल दिए और सौ रुपए कहां पर डाल दिए, इन्होंने डाल दिए रियल एस्टेट में। रियल एस्टेट मतलब प्रॉपर्टीज खरीद ली, लेकिन सौ रुपए की प्रॉपर्टी नहीं खरीदी, पांच सौ रुपए की प्रॉपर्टी खरीदी जिसमें चार सौ रुपए का लोन था। समझ में आ रहा है? तो सौ रुपया, तो प्रॉपर्टी कितनी की हुई इनके पास, जो रियल एस्टेट की प्रॉपर्टी है वो कितनी की हुई, पांच सौ रुपया। और पांच सौ रुपए का उन्होंने उनका खुद का कॉन्ट्रीब्यूशन सौ और चार सौ रुपया लोन पे, इस तरह से ये प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया। पर ऑन पेपर अभी भी दिख रहा है एफडी। ओके, अच्छा, अब आपके दिमाग में आएगा सर ऐसा क्यों हुआ कि इन्होंने रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया, ऐसा क्यों हुआ? इसका और एक क्राइटेरिया या और एक बैकग्राउंड रीजन ऐसा था, रामालिंगन राजू इनके जो सन बेटे हैं, ओके, उनकी खुद की रियल एस्टेट की कंपनी है, एंड रियल एस्टेट की कंपनी का नाम था मैतास। मैतास मतलब सत्यम का उल्टा, सत्यम का उल्टा, सत्यम को उल्टा करोगे तो मैतास बनती, और मैतास वाज इन रियल एस्टेट। तो इस रियल एस्टेट के लिए ओके उन्होंने ये कंट्रीब्यूशन किया था, एंड they thought कि रियल एस्टेट का भाव बढ़ेगा, एंड भाव बढ़ने के बाद वो पैसा आएगा वापस बैंक में, एफडी बन जाएगी, और बाकी जो पैसा चाहिए उनका मुनाफा या उधर मैतास के अंदर कुछ एडजस्टमेंट से वो करने थे। दो हज़ार जब वो दो हज़ार आठ अगर आपको मालूम होगा, दो हज़ार आठ नौ जब यूएस खतरनाक वाट लगी, वही एक एरा था जब ये सारी चीजें इंपैक्ट हुई। सेम कॉन्सेप्ट एनरॉन में भी हुआ है। एनरॉन सुना है? अच्छा, अपनी सीए फर्म कितनी है across India? Big four, big four बोलते हैं, बिग फोर बोलते हैं। बिग फोर में नाम क्या क्या है? पीकेपीएमजी, पीडब्ल्यूसी, डेलॉइट, ईएवाई। ओके, आपको मालूम है? ओके, दो हज़ार के पहले बिग फाइव थी, बिग फोर नहीं थी। दो हज़ार में बिग फोर हुई है, क्योंकि नाइनटीन नाइनटी नाइन में, नाइंटीज में एक एनरॉन करके कंपनी थी, एनरॉन एक कंपनी थी, और वो कंपनी माइनिंग वाइनिंग ये सब करती थी। उस कंपनी के जो ऑडिटर थे वो बिग फाइव वाले थे, फर्ग्यूसन एंड एंडरसन। तो टू थाउजेंड के पहले there was no concept of big four, there was concept of big five firms across world. और जब फर्ग्यूसन एंडरसन करके फर्म थी, उन्होंने एनरॉन का सेम हुआ जैसे सत्यम का हुआ, और तब से उस फर्म पे बहुत सारी बैंड लगा दी। आज भी फर्म है, नहीं ऐसा नहीं है, पर वो बिग फाइव नहीं बोला जाता, तो क्योंकि उनको बहुत सारे काम करने से डिस्क्वालीफाइड किया हुआ है। इवन सत्यम का किस्सा हुआ तो पीडब्ल्यूसी पे भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए थे, क्योंकि पीडब्ल्यूसी को ऑलमोस्ट तीन साल तक कोई स्टैट्यूटरी AUDIT का मना हुआ था, मतलब कोई स्टैट्यूटरी AUDIT नहीं ले सकते थे तीन साल तक पीडब्ल्यूसी। तो PwC was only in consulting almost for three years in India. तो मोटा मोटी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ऐसा हुआ, और रियल एस्टेट में जब वो, अ, प्रॉब्लम आई, ट्रबल शूटिंग हुए, इश्यूज आए, तो बैंक लोन रिपे करना था, तो बैंक लोन तो सत्यम से रिपे ही नहीं हो सकते थे, क्योंकि सत्यम के बुक्स में है ही नहीं। लोन रिपे करने के लिए जो पैसा चाहिए वो पैसा करने के लिए मेहताज और अदर बुक्स ही अवेलेबल थी उनके पास एडजस्टमेंट करने के लिए। तो उस टाइम पे बैंक लोन रिपे नहीं हो सका, तो बैंक ने उस प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया। प्रॉब्लम क्या हुई? प्रॉपर्टी की वैल्यू, और प्रॉपर्टी की वैल्यू आ गई ढाई सौ रुपए। यूएस बहुत बहुत बड़ा इंपैक्ट हुआ था, अक्रॉस वर्ल्ड हुआ था। डिमांड एंड सप्लाई पे वैल्यू है ना, वैल्यू क्यों बढ़ती है मेरे को पता, कोई भी अमाउंट क्यों बढ़ती है? शेयर मार्केट में प्राइस क्यों बढ़ रहा है? डिमांड बढ़ रहा है, तो प्रॉपर्टी की डिमांड कम होती गई। तो आज अगर एग्जांपल बोल रहा हूँ, अगर मुंबई में अवेलेबल प्रॉपर्टी ज्यादा है और कोई खरीदने को रेडी नहीं है और सब रेंट पे जाने को रेडी है, तो मेरे को बताओ प्राइस कम होंगे, क्योंकि बिल्डर बोलेगा लेके जा भाई, चल भाई यार दो करोड़ नहीं मिल, मिल ही नहीं रहा है। तो डिमांड एंड सप्लाई। तो दो हज़ार आठ में क्या हुआ था, एक वॉल स्ट्रीट का किस्सा हुआ था। वॉल स्ट्रीट मतलब या इंडिया बचा क्यों मालूम है क्या? मैं तुमको बता रहा हूँ, तुम और मैं बहुत तोड़ सर्वाइव करे, उसका कारण एक ही था कि अपन रोकड़े में ट्रांजेक्शन कर रहे थे। ओके, आज भी आपको मालूम है ना, प्रॉपर्टी खरीदना है तो आपको पैसा कैसा चाहिए? व्हाइट एंड ब्लैक दोनों का कॉम्बिनेशन। व्हाइट ब्लैक समझ रहे हो? देखो आई डोंट फेवर ब्लैक वाला कॉन्टेक्स्ट, बट कॉन्टेक्स्ट ऐसा ही है। तो अगर एक करोड़ की प्रॉपर्टी है, वो बोलता है एक करोड़ है, तो ऐसा होगा नाइंटी लैक्स वो बैंक से लेगा और टेन लैक्स कैश मिलेगा, क्योंकि स्टैम्प ड्यूटी भी बच रही ना, स्टैम्प ड्यूटी नाइंटी लैक्स पे भरनी पड़ रही मेरे को। टेक्निकली ऐसा ही होता है, बहुत रेयरेस्ट केस है जब आपको पूरा का पूरा पैसा व्हाइट में जाएगा, बहुत रेयरेस्ट। अगर आप इधर भी लोगे तो भी वही ये बोलेगा भाई ये एग्जांपल चालीस लाख की प्रॉपर्टी, पचास लाख की प्रॉपर्टी है, ये दस लाख मेरे को कैश में दे, चालीस लाख ऑन पेपर दे। ओके, बट यूएस में ऐसा नहीं है, क्योंकि यूएस में कारण क्या है इसका? इसका कारण पहला तो अपना how our life goes on, मतलब अपन पहले से ऐसे ही चले कि कैश वाले लोग थे, और दूसरा है ना अपना लोन का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है। लोन का इंटरेस्ट अपन कितना देते हैं बैंक को? आठ से नौ टक्का, दस टक्के तक एवरेज है। यूएस में आपको मालूम है लोन इंटरेस्ट कितना है? दो परसेंट, तीन परसेंट। तो मेरे को बताओ, ओके पब्लिक अपना पैसा क्यों डालेगा? तो यूएस में पब्लिक अपना पैसा किधर डालता है? Share market. और वो, अ, जो प्रॉपर्टीज है वो किस पे लेता है? लोन पे।
ओके, तो यूएस का 2008 में क्या हुआ, डिमांड एंड सप्लाई कैसे इफेक्ट हुआ समझने को शुरू। ओके, इमेजिन करो ये सब लोग ने लोन लिया हुआ है, आप सबकी खुद की प्रॉपर्टी है, आपके खुद के पैसे है, लेकिन ये सब लोग ने लोन लेके प्रॉपर्टीज ली हुई है ये एरियाज। अभी ये सब लोग के लोन लेके उस टाइम पे यूएस क्रैश हुआ, यूएस क्रैश हुआ मतलब मार्केट क्रैश हुआ, तो आप लोगों का पैसा किसमें था एक्चुअली? मार्केट। पैसा क्रैश हुआ तो आपने क्या हुआ, डर के मारे पैसा निकाल दिया, पैसा निकाला, ईएमआई भरने की वा, वाट लग गई, क्योंकि वो पैसा जो आया वो ठुका हुआ था। तो तुमने किसमें डिफॉल्ट किया? बैंक के ईएमआई में। अब बैंक के पास ऑप्शन क्या, जब ईएमआई में डिफॉल्ट हुआ तो प्रॉपर्टी का कब्जा किया, तो बैंक के पास प्रॉपर्टी कितनी आ गई? एक जन की नहीं आई, पूरा वॉल्यूम हुआ। प्रॉब्लम है खरीदने वाला कौन, खरीदार कौन, क्योंकि किसी के पास पैसा नहीं था। तो यूएस का 2008 का ऐसा ही सिनेरियो है। तो प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या हो गई? कम। इंडिया में क्यों नहीं हो पाई कम मालूम है? क्योंकि अगर बैंक ने कब्जा किया उस टाइम पे ये वो क्रैश हुआ मार्केट, शेयर मार्केट इंडिया पे भी इंपैक्ट आया हुआ है, तो पैसा पब्लिक का इधर भी गया है, ऐसा नहीं है नहीं गया है। पर प्रॉब्लम क्या हुआ, बच क्यों गए अपन? क्योंकि जब मैं, अगर बैंक ये प्रॉपर्टी बेचती है तो बैंक का लोन कितना था? अगर मैं एग्जांपल बोल रहा हूं, कितने की प्रॉपर्टी दी है? 50 लाख की, लेकिन 10 लाख तो कैश था जो बैंक का नहीं है, और बैंक ने 40 लाख पे दिया, तो प्रॉपर्टी बिकने के लिए वैल्यू एटलीस्ट ज्यादा थी रिलेटिवली, इसलिए अपन सर्वाइव कर गए अक्रॉस इंडिया। पर सत्यम का यही किस्सा हुआ, सत्यम का जो मेजर इन्वेस्टमेंट था रियल एस्टेट में, प्रॉब्लम यही आई और उसमें पैसा पूरा रिकवर नहीं हो पाया, तो बैंक का जितना अमाउंट था उतना रिकवर हो गया, पर प्रॉब्लम किधर और प्रॉब्लम किधर गई? इसका मतलब बैंक ने क्या किया, प्रॉपर्टी बेची। देखो प्रॉपर्टी बेचने के लिए मेरे को बायर भी तो चाहिए। अच्छा, सब लोग को विजय माल्या तो मालूम ही है, हाँ ओके, अभी आपने कल मीम देख रहे होंगे, विजय माल्या के बेटे की शादी हुई और लंदन में उसकी प्रॉपर्टी 116 करोड़ की प्रॉपर्टी में, 116 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी, डॉलर नहीं, एक सौ 116 करोड़ रुपीस की प्रॉपर्टी में वो शादी हुई है। तो सब लोग ऐसे मीम बना रहे हैं कि एसबीआई वाला देख रहे हैं क्या कर रहा हूं मैं, बट आपको मालूम है, थोड़ा सा आप गूगल पे सर्च मारना, विजय माल्या की ओके ऑल टुगेदर बहुत सारी प्रॉपर्टी फ्रीज्ड है अपने पास। इंडिया में उनकी जो प्रॉपर्टी है वो अपने पास है, अपने कब्जे में है। प्रॉब्लम है उसका ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते बिकॉज अपना लॉ का इशू है। अपना लॉ बोलता है जब तक वो प्रूव नहीं होता है गिल्टी तब तक उस प्रॉपर्टी को खाली क्या किया जा सकता है, फ्रीज, सोल्ड नहीं किया जा सकता, उधर अटके हुए अपन। तो अपने पास विजय माल्या की बहुत बड़ी प्रॉपर्टी अपने पास है। विजय माल्या उनके वो पूरे मतलब एक से sections, same logic with Jet Airways, I don't know कितने जन को पता है जेट एयरवेज मालूम है? जेट एयरवेज का भी सेम लॉजिक है, प्रॉपर्टीज है। प्रॉब्लम ये है अपन बेच नहीं पा रहे बिकॉज अपना लीगल प्रॉब्लम है यार, तो अपने वो रूल्स है वो ये स्ट्रक्चर की वजह से। तो coming back on the point, Satyam ने रियल एस्टेट बेचा, मतलब बेचा नहीं क्योंकि पैसे ही नहीं थे, तो बैंक ने बेचा वो प्रॉपर्टी, बैंक को पैसा कितना आया, बैंक जितना, पर अपना ओन कंट्रीब्यूशन कहां से आएगा?
तो सत्यम का क्या डूब गया? सत्यम मतलब रामालिंगम राजू का क्या डूब गया? हंड्रेड डूब गया ना, क्योंकि वो जो बायर था उसको सस्ते में मिला, जो नया बायर है उसको तो सस्ते, वो तो खुशी था, पर वो बायर अपने को पिक्चर में आता ही नहीं है। पर प्रॉब्लम किसको आई? राजू को। राजू को क्या प्रॉब्लम आई? सौ रुपया है ही नहीं, पर पेपर में सौ रुपया तभी भी था। ये 2008 में, मतलब चार पांच साल पहले जब फ्रॉड हुआ उसके पहले का किस्सा। ओके, यानी पेपर पे क्या दिख रहा? एफडी कितने की? सौ रुपए की, जबकि वो एक्चुअली एफडी है ही नहीं। अब मेरे को बताओ, पीडब्ल्यूसी ने अगर ऑडिटर हो आप तो एफडी के लिए क्या करना चाहिए आपने? ओके, बैंक से वेरीफाई कैसे करोगे? अपनी नॉलेज है आपको। सबसे पहले क्या मांगोगे आप? स्टैम्प, ये स्टेटमेंट मांगोगे और, और इंटरेस्ट सर्टिफिकेट मांगोगे, ठीक है। इंटरेस्ट सर्टिफिकेट के अलावा और पांच सौ पांच एक्सटर्नल कंफर्मेशन किससे करने का? बैंक के एम्प्लॉय से। ये करना चाहिए ना सारा। ओके, पीडब्ल्यूसी ने ये कुछ भी नहीं किया क्योंकि पीडब्ल्यूसी को मालूम था कि ये फ्रॉड है। तो पीडब्ल्यूसी के जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें पांच सौ पांच का किस्सा नहीं है। पीडब्ल्यूसी के डॉक्यूमेंटेशन में there is no interest certificate. Okay, तो इला तो नहीं कर सकते कि मुझे मालूम नहीं था, समझ में आया? क्योंकि इला कब होता था? जब तुमने अपने प्रोसीजर पूरे निभाए होते हैं। और प्रॉब्लम यह आई कि एक टाइम ऐसे आया जब रामालिंगम राजू को मालूम पड़ा कि कुछ नहीं है। तो अब इसको रामालिंगम राजू कैसे ढकने वाला था, सुनो। रामालिंगम राजू की स्ट्रैटेजी क्या हुई, क्योंकि अब सौ रुपए ही नहीं है और पब्लिक तो सौ रुपए कभी ना कभी मांगेगी। सौ रुपया ओवर ए पीरियड की बात कर रहा हूं। तो फिर एक मोमेंट आया जब सत्यम का पीरियड आया डूबने का, तो ये तो किस्सा समझ में आया। अब सत्यम ने क्या किया, फिर रामालिंगम राजू ने स्ट्रैटेजी क्या लगाई। रामालिंगम राजू ने बोर्ड मीटिंग बुलाई, बोर्ड मीटिंग, और ये जो डिसीजन हो रहा है मर्जर एक्विजिशंस का, ये डिसीजन बोर्ड मीटिंग में होता है पहले, फिर एजीएम में डिस्कस होता है। एजीएम मतलब जनरल मीटिंग में, इट कैन बी ईजीएम और एजीएम। तो बोर्ड मीटिंग में उन्होंने प्रस्ताव रखा, एक काम करते हैं हम, ये जो सौ रुपए पड़ा है ना हमारे पास, ओके, ये सौ रुपए से हम मैतास को खरीदते हैं। अब मेरे को बताओ, अगर ये सौ रुपए का मैतास का ट्रांजेक्शन होता तो मेरे को बताओ बुक्स में क्या होता? ये सौ रुपया एफडी कट होता, सौ रुपए के जो है इन्वेस्टमेंट दिखता, कितना रुपया? सौ। और ये सौ रुपया किधर जाता? मैतास। और मैतास के किधर आ जाता था? कैश में आ जाता था सौ रुपया, कैश में सौ रुपया आ जाता था। और शेयर कैपिटल किसके नाम पे हो जाता था? सत्यम। एंट्री समझ में आई? ओके। और उसको मैतास के लिए और टाइम मिल जाता था, it would buy more time, और बाय मोर टाइम जितना टाइम मिलेगा उतना अरेंजमेंट हो सकते हैं। ये उसका प्लान ऑफ एक्शन था कि इस तरह से बैलेंस शीट की बुक्स दिखाएंगे हम, शेयर होल्डर खुश हो जाएंगे, शेयर होल्डर बनेंगे चलो इधर नहीं वो है और उधर से कुछ चल रहा है उनकी जो प्रॉपर्टी है, क्योंकि इधर तो बेटे की कंपनी है, तो बेटे की कंपनी के अंदर अपन संभाल सकते थे। और क्या होता है एक बार इसका, अभी यार तुम्हारा छह साल हो गया, सौ रुपए ही दिख रहा है यार, तुम सौ रुपए का ना डिविडेंड दे रहे हो ना तुम इन्वेस्ट कर रहे हो, क्या कर रहे हो?
There, there is a questioning with the boards and other things. तो पांच छह साल इसके बाद बोर्ड मीटिंग में ये प्रस्ताव रखा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो थे वो बोले तुम चोमूपना मत करो, हमारी कंपनी कौन सी है, सॉफ्टवेयर, कैसे तुम रियल एस्टेट में जा रहे हो, मेहता रियल एस्टेट थी, बोले ये तो सही नहीं है, it doesn't make a sense only. अच्छा तुमको अगर ये पैसे से बिजनेस चालू करना है तो let do one thing, start with a hardware, because we were in software, let start with hardware. डब्बा उब्बा चालू करते हैं, माउस वाउस चालू करते हैं, ये वाला। और मैं अपन 2009-10 बात कर रहे हैं अपन, तब तो ये बहुत तोड़ बिजनेस है। ओके, यहां पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने ये प्रस्ताव रिजेक्ट किया और इसको समझ में आ गया कि अब ये solution, then he went for calling a general meeting and general meeting में उसने बोल दिया कि इट्स डन। एंड उस दिन ओके ये तो इंपैक्ट हुआ ही शेयर होल्डर के प्राइस की लगी, क्योंकि क्या हो गया, सप्लाई बढ़ गया, क्योंकि पब्लिक क्या करने लगी, बेचने, और खरीदार नहीं थे क्योंकि इस कंपनी में पैसा ही नहीं है, क्योंकि ये कंपनी के एसेट्स तो दिखने चाहिए थे, क्योंकि कल अगर कंपनी डूबी और एसेट बेचना पड़ा तो पहले किस क्या चुकाएंगे, लायबिलिटी, उसके बाद शेयर होल्डर के पास आएगा ना, तो कुछ आने वाला ही नहीं था इस कंपनी से। This is how it works, this how it works on the company. और तुमको मालूम है एनरॉन में भी सेम किस्सा हुआ। एनरॉन इंडियन कंपनी नहीं है, एनरॉन कंपनी नाइंटीज की कंपनी। नाइंटीज में बिग फाइव कौन सी कंपनी का नाम बता, फर्म का नाम बताया था, फर्ग्यूसन एंड एंडरसन, उसका भी ऐसे ही कांड हुआ ऑन पेपर। तब यूएस आए बाहर, यूएस बोले ओ भाई साहब अपने को तो बहुत कंट्रोल डालना पड़ेगा, हम बहुत कंट्रोल डालेंगे। फिर उन्होंने उनकी एक कमेटी बिठाई, जैसे अपना इधर सीए इंस्टीट्यूट है, नेफ्रा है, उनके पास पीसीओ भी है, public company boards, accountant boards of that particular development. Okay, उन्होंने कमेटी बिठाई और उस कमेटी में दो जन बिठाए, एक है सैरबेन और एक है ऑक्सली, दो बंदे जिन्होंने कंपनी पूरी बनाई, मतलब कमेटी बिठाई, सेरबेन्स एंड ऑक्सली। उन्होंने देखा कि क्या क्या गड़बड़ हुई, क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम आया, अच्छा ये एनरॉन में प्रॉब्लम किधर आया, अच्छा इनके कंट्रोल में प्रॉब्लम किधर आया, इन्होंने कौन से कंट्रोल नहीं देखे, अच्छा ये फेलियर क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ सीएफएम को समझा नहीं। फिर सेरबेन्स और ऑक्सली ने दिमाग लगाया और सॉक्स एक्ट आया। क्या नाम है एक्ट का? SOX, Sarbanes and Oxley act. CA final में जाने के बाद मिलेगा आपको AUDIT में, सॉक्स एक्ट 2002। तो आपको याद है एक नाम मैंने बताया था आपको, आईएफसी, आईएफसी, आई एक है इंटरनल कंट्रोल और एक था इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल। ओके, अपने COMPANIES ACT में इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल आया किसकी वजह से? सॉक्स की वजह से। सॉक्स ने बोला फर्ग्यूसन एंडरसन से गलती क्या हुई? फर्ग्यूसन एंडरसन से गलती हुई कि उन्होंने AUDIT किया लेकिन आईएफसी के ऊपर कोई कमेंट नहीं किया। तो उन्होंने क्या किस पे देखना चाहिए था? इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल, जो इनके कंट्रोल्स है कि क्या खुद कंपनी में फ्रॉड वॉड मालूम पड़ रहे कि नहीं, मैनेजमेंट इन्वॉल्व है कि नहीं, ये कंट्रोल बरोबर नहीं थे। और सॉक्स आया दो हज़ार, दो हज़ार, टू थाउजेंड में, SOX act 2000। And SOX Act is not applicable to all companies in India. It is applicable to only the companies which are listed in US.
which are listed in US. Okay, Infosys is listed in US. Infosys comply with SOX. The companies which are listed in US need to comply with SOX. Satyam was also listed in US and Satyam was also SOX compliance company. Then also it failed. It's not about only control. It's all about management. Okay, who want to implement that control. तो एक कंट्रोल नहीं होते, समझ में आ रहा है? मतलब एक सॉक्स कंप्लायंस कंपनी, ये आप इमेजिनेशन के बाहर है कि सॉक्स कंप्लायंस कंपनी फेल हो गई, ये अडेप्ट नहीं हो रहा था यूएस वालों को, हजम नहीं हो रहा था यूएस वालों को। ये सॉक्स कंप्लायंस कंपनी है, अरे सर्टिफिकेशन आ रहे थे उनके, SOX compliance yes, SOX compliance yes, और कौन कर रहा था? पीडब्ल्यूसी। तो it is not about SOX compliance, it is about person. तो कितना भी कर लो आप, कितना भी पढ़ लो, ऑडिटर के ऊपर निर्भर है, क्लाइंट के ऊपर निर्भर है, उनके एटीट्यूड के ऊपर निर्भर है। इसीलिए अपने को क्वालिटीज ऑफ ऑडिटर। तो सर फिर सत्यम के बाद और कुछ आएगा? हाँ भाई, सत्यम के बाद और, और एलिमेंट्स कवर करने लगे। और ट्रांसपेरेंसी ऑफ ऑडिटर, इंडिपेंडेंस क्यों बढ़ रहा है? आपका सेक्शन 144 अगर आपको याद होगा, सेक्शन 144 मालूम है ये काम नहीं करने चाहिए, वो क्यों आया? अबे मतलब मैं बता रहा हूं, 2 साल पहले तक सेक्शन 144 की 8 सर्विसेज है। मैं एग्जांपल याद दिलाता हूं, book keeping, internal auditor, okay मालूम है ना, financial systems, actuary service, management consultancy, याद है क्या? ऐसा कुछ याद है? 2 साल पहले, मतलब ये धीरे धीरे ओवर ए पीरियड हुआ है। 2-3 साल पहले तक this services were not, was not required to be given to company only. यानी ये सर्विसेज सेक्शन 144 में क्या लिखा था, ये सर्विसेज आप किसको नहीं दे सकते, जिस कंपनी के आप ऑडिटर हो, लेकिन उसकी होल्डिंग को दे सकते हो, उसकी सब्सिडी को दे सकते हो, उसकी सिस्टर कंसर्न को दे सकते हो। धीरे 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 हम और स्ट्रिंजेंट होते जा रहे हैं। और मैं आपको बता रहा हूं अभी के इसमें अगर बाई चांस आपने लॉ में पढ़ा हो तो लॉ में मालूम होगा ये सर्विसेज अभी कंपनी को नहीं, होल्डिंग को नहीं, सब्सिडरी को नहीं। समझ में आ रहा है? मतलब आप ये, ये क्यों आ रहे हैं मेरे को बताओ ना, ये कारण ही है, सत्यम ही कारण है ये सब चीजों का। और मैं मतलब मैं आपको बता रहा हूं, जब तक आप FINAL में जाओगे, लिख के ले लो, मां कसम बोल रहा हूं, FINAL में जाने के बाद सेक्शन 144 will be like this, okay, उसके अंदर 8 है ना, 8 के 15-16 हो जाएंगे और ऑडिटर कोई भी एक्स्ट्रा सर्विस किसी भी क्लाइंट को नहीं दे पाएगा। That is the way how auditor can be transparent, because his interest should be removed. जितना मेरा उस फर्म का इंटरेस्ट होगा उतना निकला तो काम खत्म होगा। आत्मा क्लियर एवरीबॉडी? मेरे ख्याल से एक थोड़ा सा स्ट्रक्चर समझा क्या मोटा मोटी? अब ये क्वेश्चन है सर, ये समझा है क्यों वैसे, क्योंकि अगला पॉइंट बताना क्या था आपको याद होगा, हमारा काम क्या है, किस पे रिपोर्ट करना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे ओपिनियन देना। लेकिन याद है आपको बीच में मैं कभी लेके गया था, मैं बोला था इवन COMPANIES ACT में इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल पे रिपोर्ट करना पड़ेगा। अगला पॉइंट, ओके, 143(3 का अगला पॉइंट बोलता है ऑडिटर तेरी और एक ड्यूटी है, तो इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल पे रिपोर्ट करेगा। किस पे रिपोर्ट करेगा? Internal financial control. लेकिन मुझे हर कंपनी से नहीं चाहिए, मुझे हर कंपनी से नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ ओके एक्सेप्शन दे रहा हूं, वो एक्सेप्शन छोड़ के बाकी सब कंपनी से चाहिए। And that is where your next duty comes into picture. तो एक बार मैं ड्यूटी की लिस्ट बना रहा हूं, दिमाग, दिमाग में डालते जाइए ड्यूटी की लिस्ट। पहली ड्यूटी की लिस्ट अगर आपको याद होगी, सबसे पहला ओके सारी इंफॉर्मेशन मिली क्या, रटना पॉइंट है, सारी इंफॉर्मेशन मिली क्या। सेकंड पॉइंट, क्या प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट्स है कि नहीं है, समझ में आया। तीसरा पॉइंट, सेकंड पॉइंट में मिस हो गया था, proper books of accounts maintain किया है कि नहीं किया है। थर्ड पॉइंट, क्या ब्रांच ऑफिस के ऑडिट रिपोर्ट आपको मिली है क्या। चौथा सिनारियो, क्या बैलेंस शीट पीएनएल किसके साथ मैच हो रही है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स। पांचवा, क्या आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसके साथ मैच हो रहे हैं, एएफआरएफ। छठा पॉइंट, क्या कोई डायरेक्टर ओके 164(2 में डिस्क्वालिफाइड, और या कोई ऐसा ट्रांजैक्शन है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जिसका क्या है, adverse effect. And last concept है आपके लिए, क्या आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन बरोबर है कि नहीं है, आपके बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन है कि नहीं है। ओके, तो वापस आते हैं, मेरे को बताइए sir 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 sir, पहला पॉइंट क्या बोला मैंने, information explanation. Second point, proper books of account. जब मैं प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट बोल रहा हूं मतलब it does not include only company, it include branch वाला। आपको मालूम है ब्रांच बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाती होगी। अच्छा, ब्रांच की बुक्स ऑफ अकाउंट किसके पास होती है? ब्रांच के पास ही, नहीं ब्रांच के पास ही होती है। और हेड हेड ऑफिस में वो क्या भेजते हैं, रिटर्न्स, क्वार्टरली रिटर्न्स। क्या हमारी क्या बुक्स है, बुक्स है मालूम है क्या? थोड़ा सा लॉ का पॉइंट है यार, ठीक है। तो दूसरा हो गया। तीसरा पॉइंट, ओके सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट से क्या मैच होना चाहिए, पीएनएल, नहीं नहीं सॉरी सॉरी, एक है ब्रांच ऑडिटर, एक, एक है ब्रांच ऑडिटर। तीसरा पॉइंट क्या है, ब्रांच ऑडिटर, ब्रांच ऑडिटर की रिपोर्ट मिली कि नहीं। अगले दो पॉइंट तोड़ होने चाहिए तेरे। ओके, क्या बैलेंस शीट पीएनएल किससे मैच हो रही है, बुक्स ऑफ अकाउंट। क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट किससे मैच हो रहा है, ओके एएफआरएस से। आत्मा क्लियर। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, कोई भी मटेरियल ट्रांजैक्शन डिस्कस किया जिसका क्या इफेक्ट है, एडवर्स इफेक्ट है, एडवर्स इफेक्ट है। इसके बाद क्या डायरेक्टर 164 में कोई डिस्क्वालिफाइड है क्या? उसके बाद और एक पॉइंट याद रखना, कोई भी ऐसा बुक्स के ऊपर कोई नेगेटिव कमेंट है क्या, बुक्स के ऊपर नेगेटिव कमेंट है क्या? एंड इसके बाद लास्ट पॉइंट, नौवां पॉइंट इज आईएफसी। आईएफसी का full form internal financial control. क्या कंपनी के इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल अच्छे है कि नहीं, उसके ऊपर कमेंट करिए। अगर कंपनी के इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल अच्छे हैं तो आप कमेंट करिए, नहीं है तो भी कमेंट करिए। वैसे मैं आपको बता दूं, ये जो 9 पॉइंट मैंने स्क्रीन पे दिखाया है ये अच्छे है या खराब है तो भी आपको कमेंट करना होगा मालिक। एवरीबडी तोड़ बैठा है ये दिमाग में मालिक। तो अब क्वेश्चन है, आईएफसी को सेपरेटली समझिए। मेरा पहला क्वेश्चन, आईएफसी किधर से आया, किसने लाया ये कॉन्सेप्ट आईएफसी का? SOX. But SOX is applicable to which companies? Listed in US. But what about if in Indian company which are not listed in US? Section 143 का कंप्लायंस।
आई होप समझ में आया। तो जो यूएस कंपनी है, जो यूएस में भी लिस्टेड है और इंडिया में भी लिस्टेड है, इसको दो कंप्लायंस हो गए। तो यूजुअली ऑडिटर क्या करता है, ऑडिटर क्या करता है, कौन सी कंपनी का, लिस्टेड इन यूएस का, अगर सॉक्स कंप्लायंस है तो वो सॉक्स की रिपोर्ट लेता है और इसको ओके करता है, यानी वो चेकिंग नहीं करता ज्यादा। क्यों नहीं करता भाई? क्योंकि सॉक्स कंप्लायंस है तो आईएफसी कंप्लायंस है। ये ऐसा ही ऑडिटर का काम। और अगर कोई कंपनी है जो लिस्टेड इन यूएस नहीं है, खाली लिस्टेड इन इंडिया है या नॉन लिस्टेड है, तो अपने को कौन सा देखना है, 143। फिर उसको ऑडिटर को सब चेक करना पड़ेगा। ये मैं आपको बता रहा हूं, मेरे ख्याल से समझा मालिक। लेकिन 143 का जो सबसेक्शन 3 का ये पॉइंट है, it is not applicable to 3 class of companies. Okay sir, कौन सी कौन सी 3 क्लास ऑफ कंपनीज है? सबसे पहले ओपीसी को एप्लीकेबल नहीं है। ओके, दूसरा स्मॉल कंपनी को एप्लीकेबल नहीं है। ओके, और तीसरा पॉइंट, ऐसी कंपनी जिनका turnover less than 50 crore as per the latest balance sheet. Okay, आपका पीएनएल वाला पॉइंट है। And, and aggregate borrowings from bank and financial institution, okay, कितना रहा, 25 के नीचे। यानी पॉइंट टू बी नोटेड, कौन सी कौन सी कंपनी को ये एप्लीकेबल नहीं है आईएफसी? मैं वापस बोल रहा हूं, आईएफसी एप्लीकेबल नहीं है। पहला point OPC, small company and most important, okay, any company which is turnover is less than 50 crore and borrowings is less than 25 crore and ये एंड यानी दोनों क्राइटेरिया फुलफिल करना है। लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये तीनों क्लास जो बताए गए हैं, वैसे तो पहले दो के लिए तो डिस्कशन है ही नहीं, लेकिन तीनों क्लास जो बताए गए ये प्राइवेट कंपनी ही हो सकती है, पब्लिक कंपनी को ये एप्लीकेबल आग बंद करके है। अच्छा, मेरा पहला point, OPC is a private company only, याद है कि नहीं? ये अपन डिस्कस किए भी है। OPC is which company? Private. दूसरा point, okay, small company is also a private company, because small company जो बननी है वो कौन सी कंपनी बन सकती है? अदर देन पब्लिक। आपने डेफिनेशन में पढ़ा होगा ना, अदर देन पब्लिक, याद है कि नहीं? ओके, एंड लास्ट पॉइंट है, ये वाली कंपनी जिनका टर्नओवर लेस देन 50 करोड़ और, uh, बोरोइंग्स 25 करोड़ के नीचे है, ये कंपनी तो प्राइवेट भी हो सकती है, पब्लिक भी हो सकती है, लेकिन किसको एग्जम्पशन है? खाली प्राइवेट। तो मेरा क्वेश्चन क्या है, सुनिए, क्या ऑडिटर को इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल पे भी रिपोर्ट करना पड़ता है क्या? लेकिन कौन सी कंपनीज को ये एप्लीकेबल नहीं है? ओपीसी को एप्लीकेबल नहीं है, स्मॉल कंपनी को एप्लीकेबल नहीं है, प्राइवेट कंपनी आगे डाल दो वर्ड, प्राइवेट कंपनी जिसका टर्नओवर 50 से नीचे एंड, एंड बोरोइंग्स 25 से नीचे। आई होप समझा क्या एवरीबडी? तो इमेजिन करो एक ओपीसी का ऑडिटर हूं मैं, किसका ऑडिटर हूं? ओपीसी। मेरे को बताओ इनमें से कितने पॉइंट में मेरे को कमेंट करना है?
टोटल कितने पॉइंट पड़े अपन अभी तक? 9। स्क्रीन पे मैंने लिखे हैं समरी 3 3 3। कितने में कमेंट करना है? 8। 8 कंपलसरी है, नौवा नहीं लगेगा। ठीक है, मैं एक स्मॉल कंपनी का ऑडिटर हूं, कितने पे कमेंट करना है? 8। एक प्राइवेट कंपनी का ऑडिटर हूं, depends on two things, turnover and borrowing. Okay, ये समझ में आया क्या? अगर मैं बोल रहा हूं टर्नओवर 40 करोड़ है और बोरोइंग 30 करोड़ है, कितने पे रिपोर्ट करना पड़ेगा? 9 पे। समझ में आया? मैं बोल, समझा क्या, सुना क्या सबने? मैं बोल रहा हूं टर्नओवर 70 करोड़ है लेकिन बोरोइंग 10 करोड़ है, रिपोर्ट करना है, यानी दोनों कंप्लायंस हुए तो ही रिपोर्ट नहीं करना। नहीं समझा? समझा? ऑनलाइन पंटर लोग समझा या नहीं समझा? आईएफसी समझा या नहीं समझा? डन पंटर लोग पक्का समझा? ठीक है, क्योंकि मैं कुछ पूछने वाला हूं, समझा नहीं समझा वापस रीड करो एक बार वो। अच्छा, ये पैराग्राफ पूरा रीड करो एक बार, क्योंकि मेरे को और इसको क्लियर करना है, क्योंकि अपने सिलेबस में आईएफसी है, मैंने आपको बताया था चैप्टर में जाके, याद है ना? नहीं याद है? एक मालूम है मैंने आपको जब आप पढ़ रहे थे अपन, हाँ, मैंने आपको बताया था एक वॉल्यूम 1 ए में मिलेगा आईएफसी, तो आईएफसी है सिलेबस का हिस्सा ही है, तो ये मैटर करता। Whether the company has adequate internal financial control with reference to financial statement in place and the operating effectiveness of such control. अच्छा, स्क्रीन पे एक बार देखो और आप बुक्स में देख के बताओ। मेरा क्वेश्चन, ये जो मैंने आई पॉइंट को हाईलाइट किया, आई क्लॉज को, ये जो दो लाइन हाईलाइट की है, इसका इंटरप्रिटेशन क्या है? इसका इंटरप्रिटेशन ये है, whether company has adequate IFC, पहला ये बताओ, and whether it is operating effectively और नॉट, ये बताओ। यानी दो पे कमेंट करना है मुझे, दो कौन सी चीज पे कमेंट करना है? एडिक्वेसी एंड ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस। मुझे दो पे कमेंट करना है बेटा, दो कौन सी चीजें? Adequacy and operating effectiveness. Okay, क्या आईएफसी एडिक्वेट है? एंड दूसरा, क्या वो ऑपरेटिंग इफेक्टिवली? अच्छा, एग्जांपल दे रहा हूं, ओफू दे रहा हूं अभी के लिए, अभी के लिए ओफू सुन लो, लिखना मत, आगे आएगा, लेकिन आपको ऐसा what is the difference between adequacy and operating effectiveness बता देता हूं। मेरा क्वेश्चन है, इस रूम में काका खड़े हैं रिसीट चेक करने के लिए, तो अब मेरे को बताओ इस रूम में अनऑथराइज एक्सेस कहां से हो सकता है? अनऑथराइज, अच्छा मेरे को बताओ किसने बैठना चाहिए, जिसने पैसे भरे हैं, जिसने पैसे नहीं भरे, भरे उसको अपन बोलेंगे ऑथराइज, जिसने नहीं भरे वो अनऑथराइज। मेरा क्वेश्चन है, इस रूम में अनऑथराइज बंदा कहां से आ सकता है? ऑनलाइन छोड़ दो, ऑनलाइन की बात नहीं करो, रूम की बात करो, फिजिकली दरवाजे से, there can be door also and window also, दोनों जगह से आ सकता है। देखो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं कहां से आ सकता है, कहां से आने के चांसेस कम है, वो अलग क्वेश्चन है मेरा। नहीं समझा? समझ में आ रहा है कि मैं क्या पूछ रहा हूं? तो इस रूम में अनऑथराइज बंदा कहां से आ सकता है?
खिड़की और दरवाजा। एवरीबॉडी क्लियर? मेरा क्वेश्चन है काका को कहां पर खड़ा रखने का, खिड़की पे क्या दरवाजे पे? दोनों जगह नहीं रखेंगे रे, थोड़ा सेंसिबली बात करो। दरवाजे पे। एवरीबॉडी क्लियर? खिड़की पे क्यों नहीं कर रहे? शिवा है <laughs> नहीं, शिवा टेक्निकली ठीक है, मेरे को कॉम्पिटेंट आंसर दो अभी, जोकिंग अपन बाद में करते हैं, मेरा जब ह्यूमर का मूड आने दो। जिधर चांसेस ज्यादा, तो मेरे को बताओ कंट्रोल किधर डाले? जिधर रिस्क ज्यादा, रिस्क, रिस्क शब्द है तो रिस्क किधर ज्यादा है, दरवाजे पे या खिड़की पे? तो कंट्रोल किधर होना चाहिए, जिधर रिस्क ज्यादा या जिधर रिस्क कम? जिधर रिस्क ज्यादा। तो मेरे को बताओ पहले कंट्रोल डालू या रिस्क देखूं? तो समझना करो, अगर काका को इधर खड़ा रखा है तो इसका मतलब कंट्रोल है पर एडिक्वेट नहीं है। एडिक्वेसी समझ में आई? तो एडिक्वेसी मतलब जिधर रिस्क ज्यादा है उधर कंट्रोल ज्यादा, जिधर रिस्क कम है उधर कंट्रोल कम। एडिक्वेसी है ये, ठीक है, this is called adequacy. I hope adequacy समझा एवरीबॉडी, ठीक है। अब काका खड़े रहे, लेकिन इमेजिन करो रिसीट ही नहीं चेक करते, जा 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 भाई जिसको आना जाओ, इसका मतलब कंट्रोल एडिक्वेट है लेकिन इफेक्टिव नहीं है। तो कंट्रोल दोनों होना चाहिए। क्या दोनों होना चाहिए? एडिक्वेट भी इफेक्टिव भी। I hope clear मालिक, एवरीबॉडी ओके। तो लॉजिक याद रखना। तो मेरे को दो पे कमेंट करना है, पहले इसको याद रख लेते हैं। तो मेरे को बताओ आईएफसी में मुझे दो चीज क्या कमेंट करनी है? अच्छा, आईएफसी का फुल फॉर्म बेटा इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल। अभी आपका क्वेश्चन होगा sir internal financial control related to financial statement समझाओ, चैप्टर फोर्थ में जाएंगे तब देखेंगे, अभी के लिए बस आईएफसी याद रखो, कंट्रोल से, कंट्रोल से, ओके, बस ये याद रखिए इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल, ये दो चीज होनी चाहिए। क्या दो चीज होनी चाहिए? Adequate and operating effectiveness, operating effectiveness, ये दोनों समझे, ठीक है। As a auditor, okay, I am required to comment on these two things, whether IFC is adequate, whether IFC is operating effectively. As a auditor, I want to comment on both of things. I, am I clear? Who is telling me to comment on these two things? Section 143, subsection 3, clause I. Clause I. समझ में आया? ये मुझे बोल रहा है झक मार के अमित तातेड़ तेरे को कमेंट करना पड़ेगा। किसको बोल रहा है, कंपनी को या ऑडिटर को? उस कंपनी के ऑडिटर को। समझ में आया? लेकिन 143 सबसेक्शन 3 क्लॉज आई बोलता है अगर तू ऑडिटर वन पर्सन कंपनी का है, या तू ऑडिटर स्मॉल कंपनी का है, या तू ऑडिटर प्राइवेट कंपनी जिसका turnover less than 50 crore and borrowing less than okay 25 crore है, ओके, तो तुझे आईएफसी पे कमेंट करने की जरूरत नहीं है। यानी मेरी, मेरी ऑडिट रिपोर्ट अगर स्मॉल कंपनी की या ओपीसी की है तो मेरे को बताओ उसमें कितने पॉइंट दिखेंगे? 8 ऊपर वाले। समझ में आया? नाइन्थ पॉइंट वाले पे आएगा ही नहीं कमेंट। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि I am not responsible to comment on that.
ये समझा क्या? ठीक है, अब जब मेरे को बताओ ये तीसरा पॉइंट क्या था, कंपनी कौन सी वाली? पहली बात है प्राइवेट या पब्लिक? प्राइवेट, क्योंकि ये ऊपर लिखा हुआ है प्राइवेट कंपनी जो ये हो सकती है। जेपा मालिक, प्राइवेट कंपनी, प्राइवेट कंपनी का टर्नओवर कितना होना चाहिए? पचास या उस पचास से कम, पचास या पचास से कम है या कम पचास से कम ही है? पचास से कम है, यानी अगर पचास भी रहा तो कमेंट करना पड़ेगा। ओके, और बोरिंग्स? ओके, अब मेरे को बताओ अगर मैं ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव का ऑडिटर हूं, समझ में आ रहा है, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव का ऑडिटर हूं, तो मेरा सवाल है ओके टर्नओवर कौन से ईयर का देखूँगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। टर्नओवर कौन सा देखूँगा? ल-, क्या लिखा क्या है? लेटेस्ट ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, मतलब कौन सा? आंसर बताओ, ये तो थियरी मेरे को मालूम है, तेईस चौबीस का, चौबीस पच्चीस का नहीं। यानी मेरा टर्नओवर कौन से साल का देखना है? पिछले साल का। तो करंट ईयर में मेरे को कमेंट करने के लिए पिछले साल का टर्नओवर मैटर करेगा। आत्मा झेपा, लेकिन बोरिंग कब की देखनी है? Borrowings, having aggregate borrowings from bank, financial institution or any body corporate at any point of time during financial year. यानी मेरे को बोरोइंग कब का देखना है? करंट ईयर का। टर्नओवर कौन से ईयर का? Previous year. लॉजिक बैठा क्या? तो टर्नओवर कौन से साल का देखेंगे? पिछले साल का। लेकिन बोरोइंग्स करंट ईयर में, और करंट ईयर में भी थर्टी फर्स्ट मार्च को नहीं देखने का। अगर पूरे साल में एक भी दिन लोन पच्चीस के ऊपर चला गया, भले अगले दिन चुका दिया होगा, एक दिन के लिए भी पच्चीस के ऊपर गया, तुम्हें कमेंट किस पे करना है? आईएफसी पे। आई होप समझा मालिक। खाली एक दिन भी, एक दिन भी मालिक, मतलब एग्जांपल मैं बता रहा हूं। ओके, आज मेरा लोन बीस करोड़ का है। आज कौन सा डेट है? जून ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन? छब्बीस पक्का, छब्बीस है, छब्बीस जून है, और मेरा लोन कितने का है? बीस करोड़। क्या मैं बैठ रहा हूं इसमें? नहीं। पिछले साल का टर्नओवर थर्टी करोड़ था, पिछले साल का टर्नओवर थर्टी करोड़, तो मेरे इसमें आईएफसी के ऊपर रिपोर्ट करने की जरूरत। कल मैं गया बैंक के पास गया और बैंक से बीस करोड़ और लोन लिया। ओके, कल का डेट सत्ताईस, सत्ताईस लिया, तो अब मेरा सत्ताईस तारीख को कितना लोन बोरिंग हो गया? चालीस करोड़। एवरीबॉडी क्लियर? और अट्ठाईस को वो लोन लेके पुराना लोन चुका दिया। तो समझा, जो लोन लिया ना सत्ताईस को, मतलब एक बैंक से दूसरे बैंक का ट्रांजेक्शन किया। रे नहीं समझा? समझा? एक कोटक बैंक से लोन लिया होता, कितना था? बीस करोड़। अब अगले दिन एसबीआई से लोन लिया, एसबीआई अच्छा चल रहा है अभी, धोनी जी आए हैं तो अपन एसबीआई के पास जाएँगे। तो अगले दिन सत्ताईस को एसबीआई से लोन लिया और अट्ठाईस को वो पेमेंट कर दिया। क्या मुझे आईएफसी पे कमेंट करना पड़ेगा? क्योंकि वो एक दिन भी अगर वो पच्चीस करोड़ के ऊपर गया आईएफसी पे कमेंट चाहिए। आई होप समझा मालिक? नहीं समझा? समझा? ऑनलाइन पढ़ लोग समझा? पक्का समझा? यानी एक दिन भी, और ये याद रखना, ये फिगर तुम बहुत तोड़ वैसे बैठा ना मालिक, क्लियर कट से। एवरीबॉडी क्लियर? क्योंकि मैं अभी और एक ट्विस्ट डालने वाला हूं, अरे इसी पे मेरे को चर्चा करनी है। इधर तक क्लियर? अच्छा सर इस पे मेरे को लिखना जरूरी है? इस पे अभी मत लिखो, मतलब अगर आपको लिखना है आप लिख रहे हो आप लिखो, पर मेरे को नहीं एक्सपेक्टेड अभी लिखने की जरूरत। सर यार ऐसा कैसा, अरे कारो पढ़ेंगे सब सिमिलर सेम सिनारियो है। कारो जो आएगा आगे एक दिन का लेक्चर, उसमें सेम सिनारियो कॉन्टेक्स्ट भी सेम है, तो उसमें अपने को सेम कॉन्सेप्ट आएगा, तो पढ़ते पढ़ते वो कवर हो जाएगा लिखना। पर अभी परमुटेशन कॉम्बिनेशन बिठा दो सब। मेरे को बताओ ऑनलाइन पढ़ लो क्लियर है इधर तक? तो अब मेरे को बताओ टर्नओवर कौन से साल का देखोगे? अच्छा मेरे को आईएफसी कौन से ईयर में कमेंट करना है? करंट ईयर में। तो टर्नओवर कौन से साल का? पिछले साल। और बोरोइंग्स करंट ईयर। यानी अभी इमेजिन करो थर्टीएथ मार्च तक बोरोइंग हमेशा दस करोड़ ही थी, थर्टीएथ मार्च तक कंपनी इतनी चुमू, और थर्टी फर्स्ट मार्च को लोन दिया तीस करोड़ का। थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद उसी साल के लिए कमेंट करना पड़ेगा आपको। अब आप बोलोगे सर मां कसम साला ये तो मालूम ही नहीं था। करना पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है, एक ही दिन है तो भी करना ही पड़ेगा। सर लास्ट में मालूम पड़ा ना। अरे लास्ट में क्या, मैं आपका टेन्योर कब एंड होता है मालूम है क्या? टेन्योर एंड आपका एजीएम में होता है, तो तब तक आप ऑडिटर हो ही, तो झक मार के करो खत्म। समझ में आया नहीं? पक्का पक्का ना? फिर डालो और एक ट्विस्ट। करंट ईयर में मेरा लोन था बीस करोड़, ओके कितना था? बीस करोड़, और बाकी मेरे बैलेंस शीट में और कुछ भी नहीं है, समझ लो शेयर कैपिटल है और लोन है एक बैंक से लिया हुआ बीस करोड़ का। और सत्ताईस जून को मैंने डिबेंचर इशू किए दस करोड़ के। क्या इशू किए? डिबेंचर दस करोड़ के। ओके, और डिबेंचर इशू करके दस करोड़ सत्ताईस को लिए और अट्ठाईस को वो दस करोड़ आए और मैंने बैंक लोन दस करोड़ का चुका दिया, यानी वापस बीस करोड़ कर दिया। कुछ समझ में आया एग्जाम्पल? ओके, छब्बीस को कितना था मेरा बोरोइंग्स? बीस करोड़ बैंक से। फिर सत्ताईस को मैंने इशू किए डिबेंचर कितने के? दस करोड़ के, तो मतलब तीस करोड़ हो गया उस दिन। मतलब अगर बोरोइंग्स की बात करूं तो बोरोइंग डिबेंचर भी तो बोरोइंग है। ओके, आपने पढ़ा होगा फाइनेंशियल मैनेजमेंट डेट पढ़ा होगा ना, डेप्ट यार पढ़ रहे हो अभी यार, यार ऐसा मत करो, प्रशांत से बात करनी पड़ेगी यार, डेट। ओके, और अगले दिन मैंने वो डेट डिबेंचर से जो पैसा आया बैंक लोन चुका दिया, यानी अट्ठाईस को वापस कितना हो गया? बीस। क्या मुझे आईएफसी पे कमेंट करना पड़ेगा क्या ऑडिटर को? अच्छा ये डेट लेने का काम कौन कर रहा है, ये कांड कौन कर रहा है? कंपनी। लेकिन इसी वजह से इफेक्ट किसको आ रहा है? ऑडिटर। <laughs> ऑडिटर को मरवाना पड़ रहा है। तो मेरा क्वेश्चन है, क्या ये इसको आईएफसी पे कमेंट करना पड़ेगा? ऑनलाइन पढ़ लोग क्या लगता है कमेंट करना पड़ेगा कि नहीं?
Answer is no. Why? Bank borrowing, ये आपको हर जगह ध्यान रखना पड़ेगा किधर बोरोइंग्स पूछी और बोरोइंग्स में क्या इंक्लूड किया गया है। अभी आप बोलोगे इधर ऐसा है सर, अरे भाई साहब मैं बता रहा हूँ कारों में भी ऐसा और कारों के एक क्लॉज में उल्टा है। Okay, and you need to be alert, that's it. मतलब इसका और कोई सोल्यूशन ही नहीं। आप बोलोगे इसको रट के कर लो, रट के क्या उखाड़ लोगे इसको, क्योंकि ये तो अभी आ-, एक फिगर आया है, आगे आने दो, कारोबार चालू करने दो, कंपनी आगे जिधर जिधर वैसे ऐसे फिगर का प्रॉब्लम है। तो मेरे ख्याल से एवरीबॉडी क्लियर। मुझे कैसे मालूम पड़ा डिबेंचर इंक्लूड नहीं करना है, क्योंकि वर्ड्स क्या था, बैंक्स और एफआईएस और any body corporate. Body corporate मतलब कोई कंपनी से लोन लिया है, इंटर कॉर्पोरेट लोन्स होते हैं ना, कोई कंपनी से लोन लिया हुआ है, ओके रिलायंस से मैंने पैसे लिए हैं, वो भी कैलकुलेट करने के इसमें। जेपिंग टर्नओवर तो दिमाग फोड़ी करना ही नहीं है, क्योंकि टर्नओवर तो लास्ट ईयर का बैलेंस शीट में से जो टर्नओवर आएगा वो आएगा। ओके, शेड्यूल 3 के हिसाब से आपका टर्नओवर आता है, जो भी आएगा वो आएगा, उसको लेने का है। ओके, AUDIT नहीं रहे तो फिर तो करंट ईयर का तो आईएफसी का ऑडिटर भी कंफ्यूज रहेगा, आपको करना ही पड़ेगा कमेंट, बात खत्म। अभी इमेजिन करो फर्स्ट ईयर कंपनी है, उसका क्या करेंगे? फर्स्ट ईयर में बोरोइंग, फर्स्ट ईयर है कंपनी का, कंपनी का फर्स्ट ईयर है, प्राइवेट लिमिटेड है, फर्स्ट ईयर है, प्राइवेट लिमिटेड है और बोरोइंग 10 करोड़ ही है खाली। मेरे को बताओ आईएफसी पे कमेंट करना है कि नहीं करना है? सोच के बताओ, आईएफसी पे कमेंट करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा? क्यों नहीं करना पड़ेगा? पहला क्वेश्चन, क्या ओपीसी है? नहीं है। ओके, स्मॉल कंपनी है? नहीं है, तो फिर तो इस दो कैटेगरी में आनी चाहिए। पर इसमें कितने क्राइटेरिया है? एक क्राइटेरिया या दोनों है? एंड है। तो मेरा क्वेश्चन है टर्नओवर। अब तुम बोलोगे लास्ट ईयर का टर्नओवर ही नहीं है, लास्ट ईयर का टर्नओवर ही नहीं है, तो क्राइटेरिया एप्लीकेबल ही नहीं होगा। क्राइटेरिया क्या नहीं होगा? एप्लीकेबल। इस केस में आपको फर्स्ट ईयर में आईएफसी करना है कि नहीं करना है? क्योंकि भाई अपने को मालूम ही नहीं रहेगा। तो इस केस में क्या होगा, अगर क्राइटेरिया ही एप्लीकेबल नहीं है तो आपको वो करने की जरूरत है ही नहीं। और मैं आपको बता रहा हूं, अच्छा एक ऐसा, ऐसा लेते हैं, स्मॉल कंपनी कौन सी होती है? मैं आपको एक, अच्छा पहले मेरे को ये बताओ, इसको क्लोज कर देते हैं, धमशरस, इसको क्लोज करते हैं, अभी ये कुछ है नहीं, क्लियर है मालिक ये? तो आईएफसी का एक बार फटाफट क्लोज करो। सबसे पहला ओके, ऑडिटर को 9 पॉइंट्स पे कमेंट करना है, 9 पॉइंट की फटाफट लिस्ट बता दो मेरे को। पहला पॉइंट कौन सा? ओके, इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन मिला क्या? सेकंड पॉइंट बुक्स, तीसरा पॉइंट ओके ब्रांच ऑडिटर से मिला क्या? फिर नेक्स्ट 3 पॉइंट कौन किससे मैच हो रहा है? Balance sheet books of account से, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एआरएफ, एएफआरएफ से, और मटेरियल ट्रांजैक्शन बरोबर नहीं है क्या, बरोबर है कि नहीं? आत्मा क्लियर? नेक्स्ट 3 पॉइंट कौन सा सेक्शन 164 सबसेक्शन 2 के इसमें डिस्क्वालिफिकेशन है क्या? एंड नेक्स्ट पॉइंट कोई ऐसे बुक्स है क्या जिसपे नेगेटिव कमेंट है? एंड लास्ट पॉइंट आईएफसी। आईएफसी किसको किसको एप्लीकेबल नहीं, कौन से ऑडिटर को एप्लीकेबल नहीं है? OPC, small company and any private company. तीसरे में प्राइवेट यूज करो, private company whose turnover is less than 50 crore based on latest audited balance sheet and borrowings from bank, financial institution and body corporate is less than 25 crore in during any point of year.
क्लियर मालिक? नहीं याद रहा, याद रहा, पक्का लिख पाएंगे ना अपन? ऐसे मैं देखो 143 में अगर दम है ना, मैं बोल रहा हूं, मेरे को बताओ कल वाले में कोई दम था क्या रे? खाली कल वाले में एक ही कॉन्सेप्ट मजा आया, क्या है मतलब मजा आया, मतलब मैं बोल रहा हूँ क्वेश्चन पूछने वाली औकात है कि इस पे इंक्वायरी करनी है, रिपोर्ट करना है। 143 1 याद है कि नहीं? तो क्या करना था? इंक्वायरी, रिपोर्ट थोड़ा करना था, तो कोई था ही नहीं, बस इतना ही एक पॉइंट था। उसके बाद तो सेकंड तो छोड़ ही दे। थर्ड में जो कल मैंने 8 पॉइंट पढ़ाए थे स्टार्टिंग वाले, कल जो स्टार्टिंग के 8 पॉइंट पढ़ाए थे, कल इतना पढ़ाया था ना मैंने, इसमें भी कोई दम नहीं है। लेकिन आईएफसी ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो किसी भी फॉर्म में कैसे भी आ सकता है। अच्छा, आईएफसी पे क्या कमेंट करना है मेरे को, उसको ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस या क्या? दो चीज, कौन सी दो चीज? एडिक्वेट एंड ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस। दो शब्दों को पकड़ के रखो, एडिक्वेसी एंड ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस। ठीक है मालिक, ठीक है। एक छोटे सा मैं एग्जांपल देता हूं, मैं अभी एक ट्विस्ट दे रहा हूं जो इंस्टीट्यूट ने कंफ्यूज किया था। याद है कल मैंने आपको एग्जांपल बताया था इंस्टीट्यूट ने जो कंफ्यूज किया था, मतलब मैं आपको बताते, बताता, बता रहा था कि कल या परसों में इंस्टीट्यूट कुछ भी करती है कांड, याद है ना? मेरा एग्जांपल सुनो, एग्जांपल सुनो। एक कंपनी है जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 2 करोड़ है, टर्नओवर 20 करोड़ है, ओके, और ये प्राइवेट लिमिटेड है। तो मेरे को बताओ ये कौन सी कंपनी हुई? क्या ये स्मॉल कंपनी हुई या नहीं हुई? पक्का। स्मॉल कंपनी का क्या डेफिनेशन है? 4 करोड़ 40 करोड़ स्मॉल कंपनी है, लेकिन या स्मॉल कंपनी हमेशा प्राइवेट लिमिटेड होती है, हाँ या ना? लेकिन इस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का बोरोइंग 40 करोड़ है, इस कंपनी का बोरोइंग 40 करोड़ है। कुछ समझ रहा मेरा twist? Twist in game. Okay, अगर आप स्मॉल कंपनी लगाते हो ठीक है, ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर आप तीसरी कैटेगरी में लेके जाते हो, तीसरी कैटेगरी में ये टर्नओवर प्राइवेट कंपनी को डील करेंगे अपन, प्राइवेट कंपनी का टर्नओवर कितना होना चाहिए? लेस देन 50। क्या वो लेस देन 50 है? यस, लेकिन प्रॉब्लम है उसकी बोरोइंग्स 25 से ज्यादा है, आप समझ रहे हो? और स्मॉल कंपनी में अपन बोरोइंग्स देखते ही नहीं है। स्मॉल कंपनी में अगर बोरोइंग्स देखते तो शायद मैं ये कंसीडर करता ना मालिक। क्या स्मॉल कंपनी में बोरोइंग देखते हैं क्या? तो मेरे को बताओ क्या ट्रीट करोगे इसको, इसके ऊपर, इसके ऑडिटर हो तुम, मेरे को बताओ आईएफसी एप्लीकेबल और नॉट एप्लीकेबल? एप्लीकेबल या नॉट एप्लीकेबल? पक्का नॉट एप्लीकेबल? ऑनलाइन पढ़ लोग आपका क्या कहना है? इधर ये लोग तो बोल रहे हैं नॉट एप्लीकेबल, नेहा जी बोल रहे हैं नॉट एप्लीकेबल, वरुण भाई बोल रहे हैं, वरुण भाई पहले बोला या अभी है? नॉट एप्लीकेबल या एप्लीकेबल?
रोहित बोल रहा है एप्लीकेबल, वरुण भाई बोल रहे हैं एप्लीकेबल, पक्का एप्लीकेबल? क्यों, ये स्मॉल कंपनी है वैसे एंड भी हुआ तो, पर स्मॉल कंपनी के साथ में तो और है ना, स्मॉल कंपनी है और यही एम्बिग्विटी थी जो कारों में भी है सेम। और अपन कंटेक्स्ट अगर इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे जाए, और इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे इसके बारे में नहीं है पर कारों के बारे में था, ऐसा कंफ्यूजन आया था, तो अपन को करना क्या है, तो इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे है once a small company it is always a small company. And exemption के लिए क्या बोला हुआ है, किसको एग्जाम दिया है, स्मॉल कंपनी। अब जब मैं स्मॉल कंपनी हूं तो स्मॉल कंपनी का स्टेटस ले लिया मैंने, तो आप बाकी सब चेक क्यों कर रहे हो? नहीं तो फिर इधर लिखते थे ना स्मॉल कंपनी वाला, ये यही मैंने नवंबर 2022 में पढ़ाया था, समझ में आया? और क्वेश्चन आया ऐसा ही, तो अपन ने क्या लिखना था, once a small company it is always a small company. But institute ने बोला अगर हमने आपको फिगर दिए बोरोइंग के तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप स्मॉल कंपनी नहीं दूसरा क्राइटेरिया लगाओगे। ओके, तो इस केस में बोरोइंग के केस में जैसा ये मैंने बताया, अगर स्मॉल कंपनी आई लेकिन बोरोइंग ज्यादा आया, अगर क्वेश्चन का डेटा दिया है, इसका मतलब इंस्टीट्यूट चाहती है कि तुम लोग ये दिमाग लगाओ, स्मॉल कंपनी से बाहर आओ। जबकि मैं आपको बता रहा हूं यही डाउट इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे क्लियरली लिखा हुआ है मेंबर्स के लिए guidance, once a small company don't check borrowings only, to check a small company you check two things. तो फिर अगर इसको बोरोइंग चेक करना होता तो हम इसमें स्मॉल कंपनी विद बोरोइंग्स ऐसा कुछ फिल्टर करते हैं। यानी मेंबर्स के लिए आंसर अलग है, स्टूडेंट्स के लिए आंसर अलग है। तो अपने लिए क्या होगा ये आंसर, एप्लीकेबल और नॉट एप्लीकेबल? एप्लीकेबल, बात खत्म। समझा? यानी बोरोइंग्स दिया मतलब वो तुमसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि तुम बोरोइंग्स का भी लगाओ। आत्मा झेपा क्या? बस यही सेम कारों में होगा। यही मैंने आपको परसों बताया था, कल या परसों में जो भी बताया, आई होप समझा मालिक। यही गड़बड़ हुई थी जो 4 मार्क की गड़बड़ हुई थी नवंबर 2022 में। बहुत दुख हुआ था, पर क्या, क्या ही करे अभी। और अगर कोई मुझ पर डिबेट भी करेगा कि सर ये आपने गलत, गलत क्या मतलब उसका कोई आंसर था नहीं। कारो 2020 पहली बार आया जिसमें स्मॉल कंपनी एक्सेप्शन आए हुए हैं, और ये एक्सेप्शन आने के बाद जो इंस्टीट्यूट का गाइडेंस है वो वेबसाइट ही दिखा रहा हूं मैं। तो अब वो आंसर आने के बाद फिर अब से तब से क्राइटेरिया लगा लिया। एक बार स्मॉल कंपनी है लेकिन अगर इंस्टीट्यूट ने फिगर दी है आपको, किसके फिगर किसे दी है, बोरोइंग्स, तो आपने क्या लगाने का, एप्लीकेबिलिटी। बोरोइंग्स अगर दिया है तो बोरोइंग्स का मतलब आपने फिर स्मॉल कंपनी नहीं देखने का, फिर आपने ये डेफिनेशन देखने का। आई होप समझा मालिक, ठीक है। ओपीसी में, ओपीसी में, ओपीसी का कंटेक्स्ट प्रॉब्लमेटिक इशू ही क्यों नहीं है मालूम है क्या? ओपीसी कभी सो-, सोने वाला ही नहीं है। ओपीसी का क्राइटेरिया मैं बता रहा हूँ। ओपीसी के केस में ना देर आर लिमिटेशंस। अभी वो मतलब FINAL का कंटेंट है, वो आके कि इतना ही बोरिंग ले सकते हैं, तो लिमिट्स वैसी ही है। ओपीसी के लिए बहुत रेस्ट्रिक्शंस है। ओपीसी में ऐसा अंधाधुंधी पैसा नहीं उठा सकता। ओपीसी, अब मेरे को बताओ ओपीसी में जनरल मीटिंग कैसे होती है?
ठीक है। ओपीसी का जो फाइलिंग ऑफ रिटर्न होगा, डायरेक्टर जो होगा वो डायरेक्टर मेंबर से कैसे पावर्स लेगा, बहुत मुश्किल है। तो ये 172, 173 उसके अंदर ये सब है। तो ओपीसी इस कैटेगरी में बैठता ही नहीं है, आप मतलब ये आएगा ही नहीं कैटेगरी, टेंशन ही नहीं है। ओपीसी देखो, इस मतलब, अ, जब एमसीए को ऐसा लगा कि प्राइवेट कंपनी ऐसी बन रही है जिसमें एग्जांपल आपने सेलोमेन वर्सेस सेलोमेन भी पढ़ा होगा फाउंडेशन में, जिसने नहीं पढ़ा फाउंडेशन तो थोड़ा पॉइंट रहेगा, लेकिन सेलोमेन वर्सेस सेलोमेन है जिसमें एक हस्बैंड था, बाकी सब वाइफ थे, वाइफ और बच्चे थे, बाकी सब वाइफ ने <laughs> हस्बैंड वाइफ और बच्चे। तो टोटल अगर मैंने 100 शेयर थे तो 100 शेयर में से बाकी सबके नाम पे एक एक शेयर थे और हस्बैंड ने पूरा शेयर था, यानी टेक्निकली दिख रहा था कि कौन रोल प्ले कर रहा है कंपनी में, हस्बैंड, बाकी सब खाली नाम के लिए रखे क्योंकि प्राइवेट कंपनी बनाने में कितने लोग चाहिए थे, दो। तो ऑलमोस्ट सबको ऐसे दिख रहा था कि कोई भी प्राइवेट कंपनी बन रही है, दो जन है, हस्बैंड एंड वाइफ है, लेकिन वाइफ के नाम पे एक ही शेयर है, हस्बैंड के नाम पे 99 शेयर है। And the reason because wife is a member only for compliance point of view. And then they came with this new concept of OPC, where even a proprietor, if wants to open a company, at least he can start with it. लेकिन फिर ओपीसी के अपने रिस्ट्रिक्शंस है, तो रिस्ट्रिक्शन की वजह से वो प्रॉब्लमेटिक है। तो आप वो ओपीसी में फिट ही मत करो, पर ये और ये फिट हो जाएगा मालिक। आई होप झेपा मालिक ये पक्का। तो एक चीज अपने दिमाग में, ये सब लिखने का पॉइंट किसमें लिखेंगे अपन, ये सब एग्जाम्पल मैं सब फिगर पूरा एकदम अच्छे से पूरा पूरा डाल के दूँगा, किसमें लिखेंगे, कारो। पर अभी कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, तो कारो में टाइम मत लगाना मेरा। कारों में जाने के बाद वापस अरे मां कसम ये कौन सा फिगर आया ना, क्या आया, ये आपके एग्जाम्पल के आंसर रेडी होने चाहिए, बस फिगर अपन उसमें अडेप्ट करेंगे। तो आईएफसी को क्लोज करूँ तो 9 पॉइंट, एनी डाउट? तो 143 9 पॉइंट पे कहानी खत्म हो गई। लेकिन 143 3 ने इसमें शांति नहीं मानी, 143 3 में इसमें शांति नहीं पड़ी। 143 3 बोला है ठीक है भाई, एक, एक क्वेश्चन आया है, एक मिनट सर, स्मॉल कंपनी सिर्फ डेफिनेशन है ना, small company is registered as private company during registration, answer is yes. Please do understand, please do understand, there are only two class of companies, one is private, one is public. All other things are status. Example, OPC is a which company? Private, but OPC is a status to that company. Section 8 company is which company? Private or public, but status is given as section 8 by central government. Okay, government company, government company मालूम है ना, गवर्नमेंट कंपनी कौन सी होती है? गवर्नमेंट कंपनी जिसमें 51% से ज्यादा स्टेट या सेंट्रल, ये दो होल्ड करते हैं, याद है कि नहीं? पर ये गवर्नमेंट कंपनी भी कौन सी कंपनी है? प्राइवेट नहीं तो पब्लिक होगी, लेकिन उसको स्टेटस मिल गया पब्लिक कंपनी, तो वो गवर्नमेंट कंपनी स्टेटस मिलता है। अच्छा, होल्डिंग सब्सिडरी कौन सी कंपनी होती है? प्राइवेट या पब्लिक। तो हर कंपनी, आप किधर भी जाओ, पूरे कंपनी लॉ में सिर्फ दो ही कंपनी बनती है, प्राइवेट या पब्लिक, बाकी आपको सब स्टेटस लेना पड़ता है। तो अगर मैं स्मॉल कंपनी हूँ तो स्मॉल कंपनी का क्या मिलता है? स्टेटस। अच्छा, डॉर्मेंट पढ़ा था आपने? डॉर्मेंट कि नहीं पढ़ा? डॉर्मेंट, डॉर्मेंट कंपनी मालूम है ना? Dormant company is a status.
कंपनी है प्राइवेट पब्लिक ही। कंपनी लॉ में आपको सिर्फ दो तरह की कंपनी बनानी है। कौन सी दो तरह की? बस आपको स्टेटस मिल जाती है। ओपीसी भी प्राइवेट लिमिटेड ही है, इसलिए नाम के आगे भी देखोगे तो वैसे ही लगा था। ओके, सेक्शन 8 कंपनी अगर आपकी प्राइवेट होगी और आप सेंट्रल गवर्नमेंट के पास गए और सेक्शन 8 का स्टेटस मिल गया, आपकी वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन जाएगी लॉ की नजरों में। इस तरह से लॉ की नजरों में प्राइवेट एंड पब्लिक होती है। भारत माता की जय। जेपा मालिक, ठीक है। तो वरुण जी ठीक है, क्लियर मालिक। तो आई होप स्मॉल कंपनी को आपको रे-, ये लेना पड़ेगा, अ, व्हाट वी से, अ, स्टेटस लेना पड़ेगा। एसी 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 toddmalik, ठीक है। तो सवाल अब उठा कि भाई 143 इधर खत्म हो जाना चाहिए था, 143 3 खत्म हो जाना चाहिए था, लेकिन 143 3 में जो लॉ मेकर थे उनको लगा नहीं भाई इतने में क्यों शांति बढ़ाने का, ये 9 पॉइंट में शांति नहीं होती भाई। हम सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर देते हैं कि इस 143 3 में और कुछ मांगना है तो ऐड कर, और वो ऐड करते हैं under one rule that is called rule 11। यानी आप देखो सेंट्रल गवर्नमेंट को दो जगह पावर दी गई है। सेंट्रल गवर्नमेंट को एक बोला है कि आपको इस लिस्ट में और कुछ ऐड करना है वो कर लो, और आपको इसके अलावा और कुछ मांगना है वो भी मांगो। यानी सेंट्रल गवर्नमेंट मां कसम दो बार मांग रही है। एक तो अभी आगे 6 पॉइंट बढ़ा रहा हूं, ये 6 पॉइंट किसने मांगे? रूल के हिसाब से। रूल कौन ड्राफ्ट करता? Central government. समझ में आया? और कारो रिपोर्ट कौन ड्राफ्ट करेगा? Central government. तो सेंट्रल गवर्नमेंट दो जगह, तो ये एक 6 पॉइंट है, पर ये 6 पॉइंट सेंट्रल गवर्नमेंट मांग रही है किसके अंदर? 143 3 के अंदर। और कारो मांगने की ताकत जो उनकी है वो 143 7 एंड 8 के अंदर। उनके पास कारो रिपोर्ट के लिए 143 11 के अंदर आएगा आपको एक एडिशनल, जिसमें वो सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दिया जाता है कि तुमको जो और मंगाना है रिपोर्ट, अलग से रिपोर्ट मंगानी है, अलग से रिपोर्ट तुम मंगाओ। ओके, तो नेवरदलेस इधर तक स्टार्ट करें तो पहला पॉइंट, आगे कितने पॉइंट है? 6, पांच चार पॉइंट है, 6 के 6। एक ही पॉइंट है जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत लंबा है, लेकिन उसको सिंप्लीफाइड में प-, समझ लो और क्लोज कर दो, मतलब ज्यादा टाइम पास मत करना, पर सिंप्लीफाइड वर्जन में क्लोज करो। सबसे पहला पॉइंट ये बोलते हैं, अच्छा इसको रूल नंबर दोगे आप 11, कौन सा रूल? 11, लेकिन ये क्लॉज नंबर क्या है? जे, आई जे, समझा क्या? तो A B C D E F G H I, कितने पॉइंट हुए? 9, जे दसवां, और दसवें के अंदर कितना पॉइंट है? 6। टोटल कितने पॉइंट हुए आपके दिमाग में रखने के लिए? नाइन प्लस सिक्स, पंद्रह पॉइंट आपको दिमाग में याद रखना है वन फोर्टी थ्री थ्री में। ओके, 143 3, 143 1, 143 3, मेरे को ये रटे हुए होने चाहिए, बाकी तुमसे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है मेरे को। ओके, 143 3 के आगे के 6 पॉइंट। पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट एकदम तोड़ इजी है। ओके, क्या आपके अगेंस्ट कोई पेंडिंग लिटिगेशन है क्या? क्या बोला? आपके अगेंस्ट कोई pending litigation, what is meaning of litigation? कोई केस, आपके अगेंस्ट कोई केस है क्या? वो केस है तो डिस्क्लोज करिए। तो ऑडिटर को क्या डिस्क्लोज करना है अपनी रिपोर्ट में? उस कंपनी के अगेंस्ट के कोई पेंडिंग लिटिगेशन।
सेकंड, क्या कंपनी आपने कोई डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट एंटर किए थे क्या ड्यूरिंग द ईयर? कंपनी आपने कोई डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट एंटर किए थे क्या ड्यूरिंग द ईयर? अगर आपने कोई डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट एंटर किए ड्यूरिंग द ईयर, ओके, वो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट के बारे में आपको बताना पड़ेगा और उसमें अगर आपको लॉसेस हुए हैं तो वो आपको रिपोर्ट करने पड़ेंगे। तो second point is about derivative, first point is about litigation, second point is about derivative. Everybody clear? Third point, पहले तीन रट लो फिर तीन को रीड मार के खत्म करो। तीसरा पॉइंट, आपको मालूम है डिविडेंड डिक्लेयर करने के बाद आपको कितने दिन में पे करना है? तीस दिन के अंदर, थर्टी डेज के अंदर। लेकिन अगर वो शेयर होल्डर ही नहीं मिल रहा है तो उसको आपको सेपरेट अकाउंट में डालना पड़ता है। सेपरेट अकाउंट का नाम अनपेड डिविडेंड अकाउंट, मालूम है ना? वन ट्वेंटी सेवन का पॉइंट है, शायद आपको याद हो। ओके, तो अनपेड डिविडेंड अकाउंट वन ट्वेंटी थ्री, वन ट्वेंटी फोर, ये आपको समझाता है पूरा। अनपेड डिविडेंड अकाउंट में कितने साल तक रहेगा? सात साल। लेकिन सात साल हो गया, उसके बाद वो किधर डालना चाहिए? IEPF, investor education protection fund. अगर आपने उस पे जो ट्रांसफर करना था वो अगर आपने डिले किया है तो वो भी इसमें रिपोर्ट करो। That is your third point, delaying in transfer in investor and education protection fund. समझ में कुछ आया? तो तीन चीजें मुझे एडिशनल रिपोर्ट करके बताइए। कौन सी कौन सी तीन चीजें रिपोर्ट करनी है? पहला, ओके, पेंडिंग लिटिगेशन तुम्हारे अगेंस्ट कुछ है क्या? सेकंड, डेरिवेटिव्स और उसमें कोई मटेरियल लॉसेस हुए क्या? तीसरा scenario, delay in transfer in investor education protection fund. I hope समझा मालिक। तीन, ये तीन तो रट लिए, हाँ या ना? चौथा थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, पांचवा और छठा पहले क्लोज कर रहा हूं। चौथे पे मेरे को डिस्कशन करना है, पर चौथा और चौथा छोड़ दो एक बार, पांचवा और छठा बोलता हूं। पांचवा, डिविडेंड डिक्लेयर करना चाहिए था, डिविडेंड डिक्लेयर करने के बाद कितने दिन में पे करना है? वो नहीं पे किया तो पांचवा पॉइंट रिपोर्ट करिए। डिविडेंड डिक्लेयर करने के बाद आपने ट्रांसफर करना चाहिए था पैसे, नहीं किए, रिपोर्ट करिए। एंड ओके, दो हज़ार चौबीस के बाद से, दो हज़ार चौबीस के बाद से मतलब दो हज़ार तेईस, टेक्निकली तेईस चौबीस से हर कंपनी को, हर कंपनी को अपने सिस्टम में सॉफ्टवेयर होना चाहिए अकाउंट्स के लिए, और हर सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग ट्रेल होना चाहिए, ऑडिट ट्रेल होना चाहिए। Sir what is meaning of trail? Example, अब अगर मैं अकाउंटिंग एंट्री कर रहा हूं, example cash account debit to car account, entry pass कर रहा हूं, ये एंट्री, ओके, इसका डिटेल लॉग्स होने चाहिए, एलओजीएस। सर मतलब क्या? ये एंट्री कौन से डेट पे हुई, ये एंट्री किसने की, ये एंट्री मारने वाला पर्सन या उसका कुछ और कुछ आइडेंटिफिकेशन है, ओके, ये सब डिटेल होनी चाहिए। That is called audit trail. Example, okay, example आज का डेट होगा छब्बीस जून, ओके, अमित तातेड़, तो अमित तातेड़ मेरा एक एम्प्लॉय आईडी होगा A five three seven two, A five three seven two. ऐसे सर ये एम्प्लॉय आईडी, हाँ ये, ये मेरा एचडीएफसी बैंक आईडी है, इसलिए मेरे को वो याद है, मेरा एम्प्लॉय आईडी यही था। तो अगर मेरे को एचडीएफसी बैंक में अमित तातेड़ ने कुछ किया तो वो क्या ढूंढते थे? ए फाइव थ्री सेवन टू, ये मेरा एम्प्लॉय आईडी होता था।
तो ए फाइव थ्री सेवन टू आगे आएगा और उसके बाद आएगा cash account debit to car account, ये एंट्री आएगी। ये एंट्री के सामने और कुछ रिमार्क्स आएँगे, एग्जाम्पल कितने बजे किया वो भी आ सकता है, और कौन से स्टेशन से किया, स्टेशन मतलब वर्क स्टेशन, वो भी आएगा। ये हर कंपनी के पास होना चाहिए। यानी मेरे को बताओ 2023-24 से हर कंपनी मैनुअल अकाउंटिंग सिस्टम रख ही नहीं सकती। हर कंपनी को अपना अकाउंटिंग सिस्टम किस पे शिफ्ट करना पड़ेगा? सॉफ्टवेयर। और सॉफ्टवेयर के अंदर क्या होना चाहिए? Accounting trail, audit trail. Trail समझ में आया? और ये ट्रेल मॉडिफाई नहीं होने चाहिए। सर ऐसा हुआ तो बाई चांस किसी कोई बोलेगा sir if by chance sir entry गलत हो गई तो एंट्री डिलीट नहीं होनी चाहिए, कभी डिलीट नहीं होता है, एडिट होनी चाहिए। पर एडिट जब होगी वापस, एग्जांपल 28 को मैंने, 28 को मैंने मॉडिफाई किया, एग्जांपल 50,000 मारा था, मैंने 5,000 मारा, मैंने देखा 5,000 ही हुआ, फिर मैंने 28 को याद आया और 28 को मैंने 50,000 किया, 28 का AUDIT ट्रेल, 28 तारीख को ए फाइव थ्री सेवन टू, ये एंट्री में 5,000 की जगह 50,000, ये लॉग्स में आना चाहिए। ये छठा पॉइंट है। आई होप क्लियर है। तो 5 पॉइंट एक बार फटाफट बताओ क्या क्या होना चाहिए। पहला मेरे को खाली कीवर्ड बताओ अभी, पहला नहीं, पहला सीक्वेंशियली, सबसे पहले pending litigation, second point derivative, derivative transaction, तीसरा पॉइंट इन्वेस्टर एजुकेशन फंड, वो ऐसे, और एक पांचवा point dividend, investor education protection fund and dividend, dividend declare करने के बाद डिले किया गया, and last point accounting audit trail, accounting and audit trail. समझ में आया मालिक? पक्का? अरे कुछ ऑप्शन नहीं है इसमें, लिस्ट याद रखनी पड़ेगी, जितना समझाना तो उतना समझा दिया, इससे ज्यादा इसमें टाइम पास नहीं कर सकते अपन। पक्का समझा? ठीक है, अब बचा है चौथा पॉइंट। आई होप सबको क्लियर है ये। बस म-, मतलब अभी आपको करना क्या मालूम है क्या, रटना है बस, इतना रटने पे काम कर लीजिए बस। ओके, चौथा पॉइंट, चौथा पॉइंट में ना, ओके तीन पॉइंट दिए, लेकिन तीनों पॉइंट का एकदम स्ट्रक्चर समझ लो। आपकी कंपनी है, आपकी कंपनी अपना क्लाइंट है। ओके, सपोज आपका क्लाइंट मैं हूँ और आप ऑडिटर हो और आपको रिपोर्ट करना है अपने रिपोर्ट में ही है। आपको पहला रिपोर्ट ये करना है, क्या अमित तातेड़ ने किसी को लोन दिया है क्या? वो लोन देना प्रॉब्लम नहीं है, क्या लोन ऐसा है कि मैंने किसी और से लोन दिया है, लोन लिया है और वो लोन लेके मैंने किसी और को लोन दिया है? समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है? ओके, मैं, मैंने लोन किसी को दिया होगा, ओके, पर जो लोन दिया है क्या वो ऐसा कोई ट्रांजैक्शन है जो पैसे मैंने दिए वो ही पैसे लोन लेके दिए? मैं आपको बता रहा हूं इसका प्रॉब्लम क्या है, मतलब आपको समझ में, I don't know कितने जन को ध्यान, समझ में आ रहा है, लेकिन मेरी कंपनी ने लोन एक एक्स को दिया और मैंने ये जो लोन है एक्स को दिया हुआ वो मैंने लोन वाई से लिया था, यानी ट्रांजैक्शन क्या हुआ, वाई से लोन आया और यही पैसा किसको गया, एक्स को। अब प्रॉब्लम क्या है मालूम है क्या, इसमें दिक्कत क्या है, वाई और एक्स डायरेक्टली क्यों नहीं कर रहे, वाई और एक्स डायरेक्टली लोन क्यों नहीं दे रहे, क्वेश्चन ही आ रहा है, क्योंकि अगर वही पैसा लोन में जा रहा है तो, तो वाई और एक्स क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि लॉ ने प्रोहिबिट किया होगा। ऐसे है सेक्शन 184, डायरेक्टर्स को लोन नहीं दे सकते, डायरेक्टर जो इंटरेस्टेड पार्टीज है उसमें लोन नहीं जा सकता।
इसीलिए एग्जांपल एक्स और वाई, कोई एक डायरेक्टर कंपनी कुछ पॉइंट होगा या पार्टनरशिप फर्म्स होंगे, मैंने एक्स से लोन लिया और लोन लेके किसको दे दिया, वाई को। ऐसे कोई ट्रांजैक्शन आपके नॉलेज में है क्या, ये पहले बताओ। और ऐसे मालूम पड़ा है क्या, आपने पूछ लिया क्या, सब जो भी पर्सन है उससे बात किया क्या, रिपोर्ट करो बस, रिपोर्ट करना है तेरे को, इस पे कमेंट नहीं करना है। समझ में आ रहा है ना, ये रिपोर्ट है, लेकिन इतना ही काफी नहीं है। ये तो मैंने लोन देने की बात हुई, ऐसा भी तो हो सकता है मेरे को लोन मिला होगा। तो मेरा क्वेश्चन है, जो मुझे लोन मिला है वो जो कंपनी से मिला है, क्या वो कंपनी को किसी और से लोन मिला है? नहीं समझा। एग्जाम्पल, मेरे को लोन चाहिए था एक्स से, लेकिन एक्स और मैं ट्रांजेक्शन कर नहीं सकते, लॉ ने रोका हुआ है। तो फिर मैंने क्या किया, एक्स से लोन दिया वाई लिमिटेड को, और वाई लिमिटेड ने मुझे लोन दिया। जेपिंग, अगर ये वापस है थोड़ा सा फाउंडेशन किसी ने पढ़ा होगा, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल, हाँ क्या लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल वाला कॉन्टेक्स्ट है, इसमें कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट किया जाएगा और बोला जाएगा अंदर की पार्टी को ये एजेंट बनने के लिए काम किया है खाली, बस उसी का डिस्क्लोजर है। I hope समझा मालिक। तो दो चीज है, मैंने लोन दिया, किसी को लोन दिया क्या लोन लेके, और किसी ने मुझे लोन दिया क्या उसने लोन लेके, इसका डिस्क्लोजर करना है। Point number five, I hope समझा मालिक। ऑनलाइन पढ़ लो, क्लियर है, फटाफट क्लोज करते हैं। चलो आइए जे पॉइंट पे आइए, फटाफट रीड करके क्लोज कर दिए। कीवर्ड्स पे ध्यान रखिए और रट, मैं वापस बोल रहा हूँ, इसके बाद रटने का कार्यक्रम करिए। ओके, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया इसके ऊपर क्वेश्चन आए नहीं आए व्हाटएवर है, जेनरिक क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट है, लेकिन आपको नॉलेज होना चाहिए सब चीज का। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट कौन सा वाला पहला पॉइंट है? Company has disclose the impact of if any, कौन सा? पेंडिंग लिटिगेशन। क्या ये चीज क्लियर है सबके लिए? ठीक है, पेंडिंग लिटिगेशन क्लोज कर दो। पेंडिंग लिटिगेशन है, okay, on financial position. Whether company has made provision as required by law or accounting for material foreseeable losses, if any, for long-term contracts, including derivative. तो क्या डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट आपने एंटर किया है तो उसके लिए क्या प्रोविजन बनाया क्या लॉसेस के लिए, क्योंकि डेरिवेटिव में लॉसेस हो सकते हैं। Third, whether there has been delay in transferring amount required by to be transferred in investor project protection fund, education fund. ये भी है ये वाला, ठीक है। डी वाले पे थोड़ा सा ध्यान देना, देखो बहुत बड़ा पैराग्राफ दिखेगा, लेकिन वो पैराग्राफ है ना लिखने का तरीका है, तो थोड़ा सा देख लोगे तो एक बार रीड करके क्लोज कर दो, पर कौन सा समझ में आ जाना चाहिए। Whether the management has represented that, यानी आपको किसने बताया? मैनेजमेंट ने। ओके, आपको मैनेजमेंट ने बताया, यानी आपको मैनेजमेंट से पूछना ही है। To the best of its knowledge, किसका नॉलेज? मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का knowledge and belief other than as disclose in notes, यानी नोट्स में ऑलरेडी जो डिस्क्लोज है वो तो ठीक ही है, उसके अलावा और कुछ है क्या? To the accounts, no funds have been advanced और लोन और इन्वेस्टेड, यानी मैंने ना फंड लोन, मैंने ये पैसा लोन में नहीं दिया है, ना एडवांस दिया है, ना इन्वेस्ट किया है।
Either from borrowed funds or share premium or any other source kind of funds by a company to in any other person or entity including foreign entities, with the understanding whether recorded in writing or otherwise that the intermediary shall, whether directly or indirectly, lend or invest in other person, okay, the entities identified in any manner whatsoever by on behalf of company until, uh, ultimate beneficiary or provide any guarantee, security or like on the behalf of ultimate beneficiary. यानी एग्जांपल, हेरा फेरी लिमिटेड ने लोन दिया एक्स को और एक्स ने लोन किसको दिया? वाई को। क्या ऐसा हुआ है क्या? अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन है? अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन है इसमें? मेरे एग्जांपल में अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन है? वाई। और इंटरमीडिएट कौन है? एक्स। ये ऐसा कोई ट्रांजैक्शन है क्या? देखो मेरा क्वेश्चन सिंपल है, मेरे को बताओ आप डायरेक्ट वाई को क्यों नहीं दिए? कोई रेस्ट्रिक्शन समझ में आया? ओके, अच्छा, क्या ऐसी चीजें ऑलरेडी डिस्क्लोज की जाएगी नोट्स में? यस। अगर ये है तो आपको इधर करने की जरूरत नहीं है। जो नहीं की है और इनको मालूम है, किसको मालूम है? मैनेजमेंट को, उसके बारे में डिस्क्लोज करना। आई होप समझा। बस इसी का उल्टा करो अगले पॉइंट में। अगले पॉइंट में देखो, whether management, whether management has represented that to the best of his knowledge and belief other than disclosed in notes to the account. Same वापस पॉइंट आया मालिक। No funds have been received by the company from any person entity including foreign entities, with the understanding whether recorded in writing or otherwise that company shall, whether directly or indirectly, lend or invest in another person, okay, which is ultimate beneficiary, or provide guarantee security in like ultimate beneficiary. यानी मेरे को बताओ इसका एग्जांपल क्या होगा? पैसा कंपनी को, कंपनी को पैसा हेरा फेरी, हेरा फेरी लिमिटेड को पैसा किससे आया? एक्स से आया। और ए, हेरा फेरी ने क्या किया? वाई को दिया। मेरा क्वेश्चन है अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन है? वाई। और इंटरमीडिएट कौन बन गया? हेरा फेरी। क्या ऐसा कोई ट्रांजेक्शन है क्या? दोनों ट्रांजेक्शन समझे क्या? एक बार देखो टाइम मेरे को बताओ क्या नहीं समझा, बताओ, बोलिए। फर्स्ट से के फर्स्ट पॉइंट में मैंने एक्स को लोन दिया और एक्स ने वाई को लोन दिया, वही पैसा। तो इसका मतलब लोन किसको किसको जाना चाहिए था? हेरा फेरी से वाई को जाना चाहिए था, लेकिन थ्रू ट्रांजेक्शन किया। ये कॉन्सेप्ट है तो डिस्क्लोज करिए, लेकिन आपके नोट्स में डिस्क्लोज है तो ठीक है। और सेकंड केस में मैं इंटरमीडिएट बन गया, ओके, यानी मेरे, मैंने किससे लोन लिया और वही लोन लेके मैंने किसी और को लोन दिया। नहीं, दोनों जगह प्रोहिबिशन ऑफ लॉ है ना, इसलिए अपन ऐसे ट्रांजेक्शन। अच्छा मेरे को बताओ ऐसा ट्रांजेक्शन एंटर क्यों किया जा रहा है? टेक्निकल रीजन बताइए आप। इंटरेस्ट विंटरेस्ट का तो ठीक ही है, इंटरेस्ट विंटरेस्ट तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। प्रॉब्लम है कुछ ना कुछ तो ट्रांजेक्शन के इश्यूज आते होंगे। मेरे को बताओ, अगर मैं वापस बोल रहा हूँ, ये पैसा बोल रहा हूँ, आप समझ रहे हैं? यानी एग्जाम्पल ये एक लाख रुपया दिया एक एक्स अकाउंट में, वही अकाउंट से पैसा गया होगा, तो समझ रहे हो वही एक लाख रुपया गया ना, नहीं समझा? समझा? देखो आप इस चीज को एकदम टेक्निकली समझो, वही पॉइंट है, आप कितना, कितना पॉइंट डालोगे, लेकिन लॉजिक ऐसा समझो। हेरा फेरी ने मेरे एक अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर है 5324, एक अकाउंट नंबर है, बैंक अकाउंट नंबर है एचडीएफसी बैंक का, समझो 5324, ये अकाउंट नंबर में पैसे दिए। किसने दिए? हेरा फेरी ने। मैं कौन? एक्स लिमिटेड। आए हेरा एक्स लिमिटेड के अकाउंट में। अब एक्स लिमिटेड ने यही अकाउंट का पैसा ट्रांसफर किया किसको? वाई को। अब ये, ये क्यों हो रहा है? यानी मेरे को बताओ एक्स ने क्यों लिए पैसे हेरा फेरी से? वाई को ट्रांसफर करने के लिए। नहीं समझा? समझा ट्रांजैक्शन? तो सवाल ये, यही सवाल उठा है, तो इसको डिस्क्लोज करो। पर ये डिस्क, आ, देखो इधर करना क्या है आपको, येलो कलर में खाली डिस्क्लोज करना है, लेकिन मैं आपको रीजन बता रहा हूं ऐसा क्यों डिस्क्लोजर मांग रहे हैं। डिस्क्लोजर इस वजह से मांग रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है कि आप डायरेक्ट ट्रांजैक्शन कर रहे हो, ये पैसा लेके इधर डाल रहे हो, ऐसा समझ में नहीं आ रहा है। ओके, अगर इतना ही था तो मेरे को बताओ हेरा फेरी से डायरेक्टली वाई मांग सकता था, तो आपने इंटरमीडिएट को देके फिर अल्टीमेट बेनिफिशियरी को क्यों दिया? तो सवाल उठ रहा है ना। ओके, मेरे को बताओ, ओके प्रशांत सर मुझसे पैसे मांग रहे हैं, लेकिन मैं प्रशांत सर को डायरेक्टली कुछ कारणवश नहीं दे सकता, तो मैंने विनोद सर को दिए और विनोद सर ने प्रशांत सर को दिए। तो सवाल ये उठा विनोद सर क्यों बीच में आए? सवाल ये उठा, टेक्निकली वही पैसा गया ना। नहीं समझा? समझा? समझा मालिक? और सेम लॉजिक, ओके, दूसरे इसमें तुम्हारी कंपनी बीच वाली पार्टी क्यों बनी, क्यों इंटरमीडिएट बनी? तुम्हारे पास जो लोन आया वो तुमने लोन देने के लिए क्यों लिया? तो सामने वाले जो जिसको लोन देना था उसको वो जो पार्टी से लोन आया वो लोन नहीं दे पा रही होगी। ओके, अगर आप अभी बैंक में जाते हो और बैंक को बोलते हो मुझे ओडी चाहिए बिजनेस के लिए, एग्जांपल सपोज विनोद सर जाते हैं, विनोद सर बोलते हैं ओडी चाहिए, ओवरड्राफ्ट चाहिए, किसके लिए? बिजनेस क्लास रन करना है मुझे, बिजनेस के लिए ओवरड्राफ्ट चाहिए। ओके, ओवरड्राफ्ट की एक कंडीशन होगी कि आप ये पैसा शेयर मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करोगे। किसमें इन्वेस्ट नहीं करोगे? शेयर मार्केट, क्योंकि ये बिजनेस के लिए मांगा है ना आपने, तो पर्सनल खर्चे के लिए नहीं करने का आपने। ओके, अब मेरे को बताओ ओडी लेके अगर विनोद सर इसको शेयर मार्केट में डालते हैं, क्या ये नॉन कंप्लायंस हो गया उस कंडीशन का? सेम कंडीशन है। तो विनोद सर क्या करते हैं, विनोद सर ये पैसा देते हैं प्रशांत को और प्रशांत शेयर मार्केट में डालता है। कुछ समझ में आया? बस कुछ इस तरह के एक पॉइंट को अपन मतलब देख रहे, चेक कर रहे हैं, बस ये चेक करने का पॉइंट है। एज ए ऑडिटर आपको ये देखना जरूरी है, क्योंकि, अम, जैसे आप सीए FINAL में जाओगे ना, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपको समझेंगे। सेक्शन 184, 185, एग्जांपल 185 डायरेक्ट सेक्शन है, no company can give loan to, list दी गई है, कोई भी कंपनी एक लिस्ट है उसको लोन दे नहीं सकती। आप चाहिए तो गूगल में सर्च मार लेना, टाइम पास करना। 185 no company can give loan to, एक लिस्ट है, वो लिस्ट को लोन दे ही नहीं सकती। सर किसको? Director, relatives of director, firm in which director is a partner, partners of such directors.
यानी कोई भी कंपनी का डायरेक्टर अपने आप लोन ले नहीं सकता, तो डायरेक्टर क्या करेगा? और डायरेक्टर को पैसा चाहिए उसी कंपनी से। Example expert private professional private limited है, मालूम है ना एक्सपर्ट एकेडमी, तो इसमें डायरेक्टर कौन है? दो, Sushil sir and Vinod sir. Okay sir, <laughs> Sushil sir, Vinod sir director है। अब विनोद सर को लोन चाहिए कंपनी से, लेकिन ले नहीं सकते, कौन रोकता है? कौन सा सेक्शन? 185, 185, 185, 185 रोक दिया। अब पर विनोद सर को तो पैसा चाहिए और विनोद सर को पैसा दूसरी जगह से लेना नहीं है, तो विनोद सर क्या करेंगे? Expert professional private limited will give loan to Amit Tated. Okay, तो एक्सपर्ट की बुक में कौन दिख रहा है, लोन किसको दिया है? Which is permitted because Amit Tated is not a director, and Amit Tated loan किसको दे रहा है? विनोद सर को। ओके, सो तुमको लॉजिक समझा, ये ट्रांजैक्शन हो गया। तो आपको नहीं लगता ये थोड़ा फ्रॉडुलेंट हुआ है? ओके, इसका कोई कंपनी का नाम जिसने ऐसा ही कोई ट्रांजैक्शन किया है कुछ? हाँ, जो बहुत हिट है, बहुत हिट है, ये बहुत नाम में था, ये जो मैं आपकी समझा है ना आपको ये कंटेक्स्ट, ये बहुत तोड़ न्यूज में है और उनकी पूरी ठुक गई है। और ये मैं बोलता हूँ लेडी, लेडी के अगेंस्ट है केस, लेडी, एक लेडी के अगेंस्ट ये केस चल रहा है। सेक्शन 185 को वायोलेट किया गया है। किसको किसको लोन नहीं दे सकते 185 में? ऑनलाइन पढ़ लो कुछ, एनी आइडिया? 185 में किसको लोन नहीं दे सकते? डायरेक्टर और रिलेटिव ऑफ डायरेक्टर। तो उस लेडी के हस्बैंड को लोन गया, ICICI bank. ICICI bank, okay, जो एमडी, मैं नाम देख अभी ब्लैंक हो गया, शिट। ऐसे क्या देख, आईसीआईसीआई एमडी, लेडी एमडी, एक सेकेंड मैं नाम ही भूल गया, देख कैसा एक सेकंड में मैं, चंदा कोचर, चंदा कोचर, चंदा कोचर ने क्या किया? चंदा कोचर ने बैंक लोन दिया। आप प-, पता करना, चंदा कोचर मतलब वन ऑफ द मतलब फेमस है, जिसने बहुत तोड़ ब्रांड किया है कि भाई वुमेन एम्पावरमेंट का। ओके, अरे भयंकर अवार्ड मिले। और आज के डेट में she is in the under the preview of ED और अगेंस्ट भी आ चुका है। चंदा कोचर ने क्या किया, लोन दिया एक कंपनी को और वो कंपनी से लोन वापस गया, ओके, उनके फर्म को। कौन सी फर्म को? जिसमें उनके हस्बैंड पार्टनर है। और बीच की कंपनी कौन थी? वीडियोकॉन। वीडियोकॉन, वीडियोकॉन सुना है ना कंपनी? तो लोन आईसीआईसीआई ने लोन किसको दिया? वीडियोकॉन। और वीडियोकॉन ने लोन किसको दिया? उनके हस्बैंड वाले कंपनी, जहाँ पर वो प-, पार्टनर है। समझ में आया? और ये अप्रूव किया था लोन किसने? Chanda Kochhar, which was not permitted. समझ में आया? ये पूरा ट्रांजैक्शन है जो कि परमिटेड ही नहीं है। ओके, आई होप समझा मालिक ये, ठीक है। अभी ये मोटा मोटी समझा तो ठीक है, नहीं तो छोड़ देना, एक पॉइंट नहीं समझा तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। पर ये ऐसा है, ये मैंने समझा दिया, आई होप क्लियर है ये।
ठीक है भाई, छोड़ दे, अरे कोई टेंशन, एक नहीं समझा तो कोई थोड़ा ना कोई बहुत बड़ी बात है यार, ठीक है ना। एंड लास्ट पॉइंट लिखा हुआ है, based on such audit procedure the auditor has considered reasonable and appropriate in circumstances, nothing has came to their notice that has caused them to believe that under 1 and 2 contain any material misstatement. यानी उनकी नजरों में ऐसा कुछ नहीं आया कि ये झोल था, 185 का वायलेशन था। ये भी एक स्टेटमेंट दे देने का उनको, समझा? मतलब लोन ऐसा दिया गया है, लेकिन लोन दिया भले ही गया होगा लेकिन वायलेशन में नहीं है। तो चौथा पॉइंट समझा क्या मालिक? घर पे जाके टाइम पास करना है इसके ऊपर, ठीक है। पांचवा पॉइंट क्लियर है, डिविडेंड डिक्लेयर किया और आपने पे नहीं किया है, ओके, आपने पेड जो कंप्लायंस के सब सेक्शन 123 के हिसाब से कंप्लायंस में नहीं किया है। एंड लास्ट पॉइंट मैंने क्या बोला, कंपनी के पास क्या होना चाहिए, कौन सा सॉफ्टवेयर होना चाहिए, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर, जिसमें वो उनके पास क्या होना चाहिए, ऑडिट ट्रेल, जिसका और एक नाम क्या है, edit log facility, and the same has been operated throughout the year for all transaction, खाली एक ट्रांजैक्शन नहीं, for all transaction recorded in software, and audit trail feature has not been tampered. Tampered समझ में आ रहा है? तो फीचर को चेंजेस नहीं डाले तुमने। And the audit trail has been preserved by company as per statutory requirement for record retention. कितने ईयर? 8 साल। 8 साल तक ऑडिट ट्रेल रिटेन करना होगा। आई होपा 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 झेपा पक्का, ओके, रीड कर देना। मतलब मैं आपको वापस बता रहा हूँ, कल भी मैंने आपको ये क्लियर किया था जब ये मैं चालू किया था कि I am not expecting any question as such, पर 143 अगर दिया हुआ है तो it may come in parts, जिसमें से दो पार्ट पे आप थोड़ा सा ध्यान देना। पहला पार्ट है जो मैंने आपको बताया था आईएफसी। आईएफसी एकदम स्केप्टिकली ध्यान देना, एकदम अच्छे से ध्यान देना, आईएफसी का पॉइंट याद है ना। एंड दूसरा है ओवरऑल रटने वाले पॉइंट। अगर डायरेक्टली पूछा गया 143.3 को लिखिए तो भाई माया माँ कसम तुम्हारी लग जाएगी। तो रटने वाले पॉइंट कितने रटोगे पहले? 9, और 9 के बाद कितने रटोगे? 6। 6 कौन से कौन से है एक बार मैं रट के बता देता हूँ। 6 वाले पॉइंट में, इसके बाद वाले 6 पॉइंट कौन से कौन से है सर? ओके, सबसे पहले तीन तीन में डिवाइड करते जाओ, तीन तीन के टुकड़े बनाए रहे अपन ने। नेक्स्ट 3 पॉइंट कौन सा कौन सा, बहुत ईजी है। पहला पॉइंट लिटिगेशन, दूसरा पॉइंट डेरिवेटिव, डेरिवेटिव, तीसरा पॉइंट ओके आईईपीएफ, ये तो क्लियर ही है। नेक्स्ट 3 कौन सा है? लोन लिया दिया, याद आएगा? लोन दिया लिया गया तुमने दिया, अल्टीमेट बेनिफिशियरी एंड इंटरमीडियरी, दो वर्ड है, कौन सा? अल्टीमेट बेनिफिशियरी, इंटरमीडियरी। एंड उसके बाद और एक क्या है, डिविडेंड तुमने जो दिया है डिक्लेयर किया है 123 के हिसाब से है कि नहीं। एंड लास्ट पॉइंट है अकाउंटिंग सिस्टम में सॉफ्टवेयर, सॉरी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में क्या होना चाहिए? ऑडिट ट्रेल। ये एक याद रख लो, ये हो सकता है लिस्ट आपके सिलेबस में रहे।
तो 143 1 खत्म, 143 2 खत्म, 143 3 खत्म। ठीक है मालिक, ओके, तोड़ बढ़िया, ये क्लियर है मालिक? ठीक है। इसके बाद ये छोटा सा पैराग्राफ लिखा हुआ है, ओके, वाइल रिपोर्टिंग वेदर, ये, ये एक पॉइंट, ये एक पार्ट पढ़ लो एक बार, अगले पेज पे ही है। While reporting any other matters required in audit report is answer is negative or with qualification, the report shall state the reason as per section 143.4. Further, every auditor shall comply with the auditing standards in 143.9. यानी अगर स्टैंडर्ड्स कंप्लाई करने हैं कि नहीं करने, 143.9 बोलता है कंप्लाई करने हैं। और 143.4 क्या बोलता है, अगर आपके जो 143 के मैटर है उस पर अगर नेगेटिव है, आपका ओपिनियन क्या है, नेगेटिव है, उसको कमेंट में डालना पड़ेगा आपको, यानी एडिशनल कमेंट लगेगा। तो 143.3 कब रिपोर्ट करना है, जब नेगेटिव आया रिपोर्ट करना है, या पॉजिटिव आया तो भी रिपोर्ट करना है? पॉजिटिव है तभी रिपोर्ट करना है 143.3 के हिसाब से, लेकिन अगर नेगेटिव आया 143.4 के हिसाब से इसके ओपिनियन भी देने होंगे। होपफुली शिपिंग ठीक है, देखेंगे कल, देखता ना मैं। यस यस तुम बोलो, कुछ भी करो, कल देखते हैं भाई क्या है। ओके, कुछ भी नहीं, मैं आपको लिखने को बोलूंगा, मैं इधर बैठ बैठ, बैठ, मैं लिखने को बोलूंगा, मैं लिस्ट बनाने बोलूंगा आपको पूरी summary list, not detail list. ये थोड़ा ना मैंने लिखा है पूरा, मेरे को समरी लिस्ट लिखा नहीं बोलूंगा, लिखने बोलूंगा कल नोट्स में। हाँ चलेगा नहीं, मतलब जिसका नहीं आया वो सैटरडे की पार्टी में फंडिंग करेगा, और क्या। सैटरडे पार्टी रहेगी मेरी, बर्थडे पार्टी का पार्टी करूंगा ना सैटरडे, सैटरडे अपनी पार्टी रहेगी, वो अलग ये अलग, दोनों पार्टी पार्टी तो रहेगी। हाँ तो ये ऐसा थोड़ा ना होगा दोनों का कंबाइन एसएम के बारे में, तो है ना। ये फ्राइडे को क्या के लिए? अच्छा सुई, हाँ शाम को, अच्छा वो पार्टी एक पार्टी है, सैटरडे को अपनी पार्टी रहेगी, क्लास में करेंगे ना पार्टी उस टाइम पे। वो जो पर सैटरडे की पार्टी में क्या होगा, पैसा कौन देगा? मैं और जो कल नहीं लिख पाएगा, समझा? फ्राइडे को थोड़ा जल्दी छोड़ो, ओ ठीक है, देखेंगे फ्राइडे छोड़ा, अच्छा करेंगे ना, ठीक है ना। सुनो रे पंटर लोग, तो भाई और बहनों, 143.1 ड्यूटी टू इंक्वायर, 143.2 एमसीक्यू के लिए मरवा रहा हूं मैं, नहीं तो इतना टाइम भी नहीं डालता मैं, बोलता रीड योर ओन सेल्फ, समझा। 143.2 ओके, ड्यूटी टू रिपोर्ट, क्या रिपोर्ट करना? एजीएम में, जनरल मीटिंग में आपको रिपोर्ट देना है। 143.3 ड्यूटी टू रिपोर्ट, ये किसके अंदर रिपोर्ट है? AUDIT रिपोर्ट में। ये AUDIT रिपोर्ट में रिपोर्ट करना है, ये इंक्वायर करना है, अगर खराब आया तो रिपोर्ट करना है, ये रिपोर्ट करना है टू शेयर होल्डर्स मेंबर्स।
समझ में आया? ठीक है, 143 4 क्या बोलता है, अगर इसका आंसर नेगेटिव आता है तो उसके कमेंट्स चाहिए, कमेंट्स क्यों नेगेटिव है, समझा मालिक? ओके, 143 5 6 ये राइट्स है, राइट्स अगर आपने देखे हो तो राइट्स। ओके, 143 5 6 7, जिसमें से 6 7 मैं पढ़ूँगा अपने, वो एक अलग से चैप्टर में रहेगा जिसमें वो क्या कैग अपॉइंट कर सकता है, मालूम है ना ऑडिटर? ओके, मालूम है ना किस कौन सी कंपनी में? तो कैग और एडिशनल चीजें भी मंगा सकता है। तो कैग को पावर दिया गया है 6 और 7 में, 143 6 और 7। कैग तेरे को और कुछ मंगाना है ऑडिटर से वो मंगा ले। कौन से वाले ऑडिटर से? कैग कौन से वाले ऑडिटर से मंगा सकता है? गवर्नमेंट वाले। तो वो, वो एडिशनल पर वो आपको अलग से मिलेगा। ओके, इसके बाद 143 कौन सा था रे? 9 ना, 9 है स्टैंडर्ड्स के लिए। 143 9 क्या बोलता है, तूने क्या कंप्लाई करना है? स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। ये अपने को ध्यान है, इधर तक हुआ। ओके, एक और एक एडिशनल वाला कॉन्सेप्ट जो आपका लास्ट पार्ट है, ओके, 143 जिस पे एंड हो जाता है, that is we we called 143 12। 143 12 को क्या बोलते हैं मालिक? ओके, अगर फ्रॉड हुआ तो क्या करना है? ओके, और मेरे ख्याल से आपको फ्रॉड हुआ तो आपको ऑल टुगेदर मालूम होगा रिपोर्टिंग ऑन फ्रॉड क्या करना है। अच्छा, कारो का मैंने बताया था, याद है कारो रिपोर्ट? कारो रिपोर्ट कौन मंगा रहा है? कैग नहीं, कैग नहीं, ओ शिट, मैं वापस बोल रहा हूं, मेरे को एमसीक्यू थोड़ा सा ध्यान रखना। ओके, कैग जो मंगा सकता है, कैग जो मंगा सकता है 143, कैग जो मंगा सकता है 143 6 और 7 है, 143 6 7, इसमें कैग और एडिशनल मंगा सकता है, किससे? ऑडिटर से। और कौन सा वाला ऑडिटर? गवर्नमेंट वाला। अच्छा, एक एग्जांपल मैंने दिया था, याद है क्या आपको? मैंने ये माइक खरीदा, इफ यू रिमेंबर, आ, पता नहीं मेरे को याद नहीं आ रहा एग्जैक्टली कौन से दिन पे, माइप्रो का माइक खरीदा था मैंने, ये वाला माइक है या महंगा वाला रोडे का माइक खरीदा मैंने 28,000 वाला। क्या उसकी जगह 2,000 का आहूजा का माइक भी आ सकता था? क्या आप मुझसे एक क्वेश्चन पूछ सकते हो कि 2,000 का क्यों खरीदा? नहीं। लेकिन क्या गवर्नमेंट में पूछ सकते हो? पर ये कब पूछ सकते हो? जब 143 6 और 7 में कैग बोलेगा तो। समझ में आया? तो आप गवर्नमेंट ऑडिट भी ऐसे ही करोगे जैसे नॉर्मल कर रहे हो, लेकिन कैग जब आपकी ऑडिट रिपोर्ट जाएगी तो आपकी ऑडिट रिपोर्ट किसके पास जाती है? अच्छा, अपन ऑडिट रिपोर्ट किसको देते हैं? अपॉइंट किया, किसने किया था अपने को अपॉइंट? अपने नॉर्मल में कौन अपॉइंट करता है? एजीएम। तो मेंबर्स लिखते हैं, पर गवर्नमेंट कंपनी में अपन रिपोर्ट करते हैं कैग को, क्योंकि कैग ने अपॉइंट किया होता है। तो मेरी रिपोर्ट किसके पास जाती है? कैग। कैग वो रिपोर्ट देखता है, बोलता है मां कसम साला इस कंपनी का तो ये खर्चा क्यों हुआ पूछना पड़ेगा। ऑडिटर 143 6 7 में ये पावर है। ऑडिटर चल कंपनी को जाके पूछ ये माइक 25,000 का क्यों खरीदा। ऑडिटर कंपनी को जाके पूछ ये, ये फ्लाइट का खर्चा किया है 2 लाख का, ये फ्लाइट का खर्चा क्यों किया, ट्रेन से क्यों नहीं गए?
इसके रीजन तैयार कर, तो फिर ऑडिटर जाएगा। ऑडिटर बोलेगा मैं काय के लिए करेगा, रिपोर्ट तो दे दिया, मेरा काम खत्म हो गया। ओए 143 6 7 मेरे पास पावर है, मैं कौन? कैग। समझा 143 6 7? आए समझा? ओके, ये तो हुआ 143 6 7। आप देखो कितना खतरनाक वाट लगेला है हर जगह। ओके, और 143 9 में स्टैंडर्ड फॉलो करना है। 143 11 में पावर दे दिया सीजी को। ओके, जबकि 143 3 में भी पावर था सीजी के पास, पर रूल 11 आया था, याद है? लेकिन रूल 11 या मालूम है ना वो आपके, अच्छा इसमें कितने पॉइंट थे 143 3 में अपन ने जो पढ़े आज, टोटल कितने पॉइंट थे? 9 प्लस 6, याद है ना, 15 पॉइंट, जिसमें से 9 किसने बोले? एक्ट ने, 6 किसने बोले? रूल ने, मतलब कौन? सेंट्रल गवर्नमेंट ने। लेकिन कौन से सेक्शन के अंदर? 143 3, 143 11 के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दिया है। ए सेंट्रल गवर्नमेंट देख, हमने तो बहुत सारी चीजें मंगा ली है, तेरे को और लग, मतलब ऑडिटर की किधर किधर लगी पड़ी है, देखो तेरे को लग रहा है और ऑडिटर की मरवानी है तो तू बोल दे और मरवाएगा। तो अब सवाल उठा सर 143 11 के अंदर कौन मांग रहा है इंफॉर्मेशन? सीजी। लेकिन जो सीजी मांगेगा वो रिपोर्ट होगी कौन सी रिपोर्ट? कारो। तो कारो रिपोर्ट, कारो रिपोर्ट कौन मांग रहा है? सीजी। लेकिन सीजी के पास पावर किधर है ये रिपोर्ट मांगने की? 143 11। समझ में आया? हाँ या ना? ठीक है, तो 143 reporting on any other matter specified by CG, समझ में आया क्या? तो स-, ए, पढ़ रहे हो क्या पॉइंट नंबर पे सब लोग हो गया बेवड़े लोग? The central government may in consultation with NFRA by general और special order direct in respect of such class और डिस्क्रिप्शन ऑफ कंपनी, यानी सारी कंपनी को एप्लीकेबल नहीं होगा, such class as may be specified in that order, that auditor's report shall also include a statement on such matter. यानी वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर आया और मांग सकती है रिपोर्ट। और नोट क्या लिखा है, कौन सी रिपोर्ट मांगती है वो? कारो। सीआरओ का फुल फॉर्म, कारो का full form companies audit report order, report order. झेपा एवरीबॉडी झेपिंग। तो देखो मेरे को बताओ, क्या के पास औकात कौन सा सेक्शन देता है? 143 6 7। सीजी के पास औकात कौन देता है? 143 11। समझ में आया? मुझे स्टैंडर्ड फॉलो करना है 143 9। ओके, मुझे रिपोर्ट मेंबर्स को देनी है 143 2। मुझे कुछ चीजें इंक्वायर करनी है 143 1, और मुझे कुछ रिपोर्ट करनी है 143 3। ये ध्यान रखना मेरे भाई। एंड लास्ट सेक्शन है 143 12, जो आपने शायद पढ़ा होगा फ्रॉड के बारे में। ओके, कुछ पढ़ा है फ्रॉड के बारे में? लॉ में था। 143 12 में फ्रॉड में ऐसा है, अगर तुम्हें कंपनी में फ्रॉड या सस्पेक्टेड फ्रॉड मिला, क्या मैंने बोला? फ्रॉड सस्पेक्टेड मतलब फ्रॉड है नहीं, तुम्हें डाउट लग रहा है कि फ्रॉड है इधर। अभी तुम बोलोगे सस्पेक्टेड फ्रॉड कैसा है, वो 240 में समझ में आता है। 240 ऐसे टू फोर्टी, ऐसे टू फोर्टी, टू दो सौ, दो सौ दस, दो सौ बीस, दो सौ तीस, दो सौ चालीस, याद है? टू फोर्टी फ्रॉड कैडबरी, उसके अंदर समझाया गया है। तो FINAL में जाने के बाद देखना सस्पेक्टेड फ्रॉड होता क्या है। लेकिन अभी इतना समझना, सस्पेक्टेड मतलब शक, शक हो रहा है, फ्रॉड हो सकता है बाद में इन्वेस्टिगेशन करे और फ्रॉड मिले ही ना, लेकिन डाउट आया कि इधर क्या हो सकता है फ्रॉड, या तो फ्रॉड मिला हो या तो सस्पेक्टेड फ्रॉड मिला हो। ऑडिटर तेरी जिम्मेदारी है क्या? ओके, तेरी जिम्मेदारी दो इसमें डिवाइड की है। पहला पॉइंट, फ्रॉड एक करोड़ के नीचे वाला है या फ्रॉड एक करोड़, एक करोड़ या उसके ऊपर है। फ्रॉड एक करोड़ के नीचे है, तेरे को विद इन टू डेज तेरे को किसको रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा? किसको रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा नहीं मालूम? ओके, टीसीडब्ल्यूजी और बोर्ड, इन दोनों को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। तीन चीजें लेकर इन्फॉर्म करना पड़ेगा। ओके, ये सब इधर नहीं दिया, ये मैं एडिशनल बता रहा हूं तेरे को। तीन चीजें क्या देना पड़ेगा? ओके, सबसे पहले तेरे को क्या देना पड़ेगा? नेचर ऑफ फ्रॉड देना पड़ेगा, अमाउंट कितने हैं और पार्टीज कौन इन्वॉल्व है। तीन चीजें, नेचर, अमाउंट, पार्टीज। ये कौन देगा किसको? ये कौन देगा? ऑडिटर। किसको देगा? टीसीडब्ल्यूजी और बोर्ड। किस दिन में, कितने दिन में? तीन दिन। तीन दिन, एक्चुअली दो दिन मैं इसलिए बोल रहा हूं, वो एक दिन होने के बाद, मतलब टोटल कितने दिन है? तीन दिन। मैं दो दिन बोला, तीन दिन के अंदर अंदर किसको बताना है? इन दोनों को। कौन इन दोनों को? टीसीडब्ल्यूजी और बोर्ड। पर इसके रिस्पॉन्स के लिए वेट नहीं करना है, ये लोग क्या उखाड़ेंगे कुछ नहीं करना है, बस तुमने देखना है कि इनकी बोर्ड रिपोर्ट आएगी। बोर्ड रिपोर्ट एनुअल रिपोर्ट में याद है आपको 134, 134 याद आया? 134 में इनका रिस्पॉन्स जाके पता करना। 134 में जाके देखना इन्होंने डाला है क्या, ये, ये फ्रॉड था, नेचर क्या था, अमाउंट क्या था, पार्टीज कौन है और इन्होंने स्टेप्स क्या लिए है। चौथा पॉइंट तुझे देखना है, पर तूने इनसे मांगना नहीं है, तुझे खाली किसमें देखना है? रिपोर्ट में। ये मेंशन नहीं हुई तो हाईलाइट कर। समझ में आया? कितने अमाउंट के नीचे? वन करोड़ के नीचे। लेकिन एक करोड़ या एक करोड़ के ऊपर है नहीं, सीजी के पास ऐसे डायरेक्टली नहीं जाने का। सबसे पहला आंसर यही है, तीन दिन के अंदर किसको बताने का? बोर्ड को और टीसीएफजी को। ठीक है, फिर पैंतालीस दिन रुकने का। कितने दिन? पैंतालीस दिन। पैंतालीस दिन में इनका रिस्पॉन्स मिलना चाहिए कि इन्होंने स्टेप्स क्या लिए है। ओके, अब दो चीज हो सकती है, या तो इनका रिस्पॉन्स मिलेगा या तो नहीं मिलेगा। पहला पॉइंट अपन मिल गया, सर कौन सा दिन मिल गया? ती, तीसरे दिन में मैंने इन्फॉर्म किया, चौथे दिन में इन्होंने आंसर दे दिया कि हमने ये स्टेप्स लिए हुए, हमने इन्वेस्टिगेशन चालू किया। आत्मा समझा क्या? चौथे दिन जिस दिन मिला रिस्पॉन्स उस दिन से आगे लगाना पंद्रह दिन। जिस दिन से रिस्पॉन्स मिला उसके बाद पंद्रह दिन, पंद्रह दिन के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट को अपडेट करिए, नेचर ऑफ फ्रॉड क्या था, अमाउंट क्या है, पार्टी क्या है और उनसे रिस्पॉन्स क्या आया। किसको इन्फॉर्म करना है? Central government. लेकिन इसका, उसका रिस्पॉन्स का कितने दिन इंतजार करना है? पैंतालीस। पैंतालीस दिन में अगर रिस्पॉन्स नहीं आया, पैंतालीस दिन जिस दिन एंड होते हैं उसके बाद से पंद्रह दिन। ओके, तो आपको चार चीजें इन्फॉर्म करनी होगी, नेचर, अमाउंट, पार्टी, और बताना पड़ेगा कि रिस्पॉन्स नहीं आया।
ये 143 सेक्शन 143 सबसेक्शन 12, 143 फ्रॉड का है। और शायद आपको ये मालूम पड़ेगा ये mutatis mutandis as it is applicable to दो और ऑडिटर। ये स्टैट्यूटरी ऑडिटर को खाली एप्लीकेबल नहीं है, statutory auditor, cost auditor, secretarial auditor, तीन auditor, CA, CS, CMA। CA statutory auditor, cost auditor CMA section 148, and secretarial audit कौन करता? सीएस सेक्शन 204, 205, 203, 204, इसके अंदर ये ऑडिट्स होते हैं। आई होप समझा मालिक? यानी कोई भी ये काम करेगा उसको रिपोर्ट करना पड़ेगा। आई होप झेपा ये नहीं है पक्का। तो 143.12 का पॉइंट अगर आप ये देखोगे, इन्होंने ये पॉइंट बताया हुआ है। <clears throat> तो आगे वाला तो पॉइंट अगले पेज तो छोड़ दो, अगला पेज 13 वाला पॉइंट कौन सा है? 13 वाला पॉइंट कौन सा है? कारो। ये अपन एक दिन पूरा लेक्चर जिस दिन सेपरेट मन किया उस दिन पॉइंट, पॉइंट काम करेंगे। तो यानी अपन ने कंप्लायंस वाले सेक्शन जो है वो खत्म कर दिया है, यानी जो सेक्शन 143 रिलेटेड था ये काम खत्म कर दिया। इधर अगर आप पढ़ोगे इधर कुछ नहीं दिया हुआ है, इधर कोई पॉइंट लिखा नहीं है, ओके, लेकिन मैं आपको अपडेट कर देता हूँ कैसे क्या करना है। ये एडिशनल अपडेट कर रहा हूँ, ओके, आपको नोट्स बनाना है तो बनाइए, नहीं बनाना है तो आपकी मर्जी, लेकिन मेरा काम है मैं आपको बता के रख देता हूँ। सर क्या अगर 143.12 में कैसा होता है? सबसे पहला पॉइंट, ओके, दो चीज चाहिए मुझे, फ्रॉड चाहिए, सस्पेक्टेड फ्रॉड चाहिए, दोनों केस में एप्लीकेबल है। फिर इसको दो पार्ट में डिवाइड करिए। पहला पार्ट कितना है? Less than 1 CR, greater than equal to 1 CR। ये समझा मालिक? ओके, लेस देन 1 करोड़ है तो विद इन 3 डेज किसको बताना है? टीसीडब्ल्यूजी और बोर्ड। क्या बताना है? Nature of fraud, amount and और एक पॉइंट क्या था इसमें? पार्टीज इन्वॉल्व। पार्टीज इन्वॉल्व, कौन कौन पार्टीज इन्वॉल्व है, ये तीन अपडेट करने हैं। क्लियर मालिक? ये 3 डेज और 2 डेज एक बार मेरे को कंफर्म करने देना, ये इस पे मैं बताऊंगा, पर ये 3 डेज ही है मेरे ख्याल से। वो 3 डे मैं उसको पकड़ के लगाता हूं, जिस दिन फ्रॉड मिला उसके 3 दिन के अंदर, दो दिन, 3 दिन ही है मेरे ख्याल से ना, 3 दिन ही है ना। ओके, और इसके बाद क्या करना है ऑडिटर को? अगर 1 करोड़ के नीचे वाला फ्रॉड है तो क्या करना है ऑडिटर को? करना क्या है? ये तो रिपोर्ट हो गया, इसके बाद क्या करना है? सिर्फ चेक करना है कि बोर्ड रिपोर्ट, बोर्ड रिपोर्ट कौन से सेक्शन में बनती? 134 सेक्शन में जो बोर्ड रिपोर्ट बनती है उसमें 1 2 3 4, ये 3 पॉइंट उधर ही आएंगे, और चौथा स्टेप्स टेकन आना चाहिए, स्टेप्स टेकन बाय कंपनी।
आई होप झिपिंग मालिक, ठीक है बड़ी। ओके, इधर के साइड में इतना एज इट इज ही है, पहला सेम एज इट इज चलेगा, ये, ये एज इट इज चलेगा विद इन थ्री डेज, ठीक है। इसके बाद ओके, वेट फॉर रिप्लाई, किससे रिप्लाई के लिए वेट करना है? ओके, टीसीडब्ल्यूजी और बोर्ड। ओके, ये अगर देखोगे तो इसमें मैं बोलूँगा रिस्पॉन्स विद इन 45 डेज, विद इन 15 डेज ऑफ रिस्पॉन्स। जिस दिन रिस्पॉन्स मिला उसके 15 दिन ना, अगर चौथे दिन रिस्पॉन्स मिल गया उधर से 15 दिन लगाना है, तो आपको एग्जैक्टली 45 प्लस 15 नहीं रुकना है, समझा? तो पै-, 45 दिन के अंदर कभी भी रिस्पॉन्स मिला, जिस दिन रिस्पॉन्स मिला उसके कितने दिन के अंदर? 15। किसको इंटीमेट करिए? सीजी। और सीजी को क्या इंटीमेट करने का? चार चीजें, जो तीन चीजें और प्लस रिस्पॉन्स क्या आया, समझा? Okay, response not received within 45 days, फिर क्या आएगा? Within 15 days from end of 45 day. समझ में आया? इन्फॉर्म करो सीजी को। आई होप ये क्लियर है। और आपके बुक में इतना दिया नहीं है, मॉड्यूल में इतना दिया नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट दिया है, तो you just need to be aware about this. I hope clear. 143 ऑलमोस्ट अपन ने डन कर दिया। ऑलमोस्ट क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि कैग के जो सेक्शन आगे आने वाले हैं उसके पॉइंट पे आगे है, पर मैंने समझा तो दिया ही है।
क्लोज करूं मालिक? तो एक बार रीड कर लेना, कोई डाउट आया तो ठीक है, नहीं तो इसको एक बार पढ़ने के बाद स्वाहा कर देना, ज्यादा टाइम पास मत करना बाद में। Okay, but make sure you remember subsections, at least एक समरी जो मैं कल डेफिनेटली आपको ही बोलूंगा लिखने के लिए, कुछ एक लिस्ट बनाने बोलूंगा। उसका कारण एकदम सिंपल है, एमसीक्यू है, और एमसीक्यू में फिर वो एक मार्क्स सिर्फ वो सबसेक्शन या कुछ वजह से नाम मिस हो जाए, तो अपने को क्यों एक सबसेक्शन पॉइंट याद रखने के लिए ध्यान रखना जरूरी है। तो अपन ने 143 की लिस्ट पूरी खत्म कर दी।